तो गाइस व्हाट्स अप, क्या हाल चाल है सबके, एक बार फटाफट कंफर्म कर देना, ठीक है। This is day three of 45 days crash course. I hope कि सब लोगों ने डे वन और डे टू को बहुत ज्यादा एंजॉय किया होगा, काफी कुछ यहाँ पे सीखा होगा, है ना। तो आपको यहाँ पे कंसिस्टेंट रहना काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डेफिनेटली अपनी जो स्ट्रीक्स है उसको मेंटेन करना, कंसिस्टेंटली यहाँ पे पढ़ाई करना, and I can guarantee you कि आपकी जो परसेंटाइल है jee main में एकदम फोड़ना है, ठीक है। 99 प्लस परसेंटाइल अपना टारगेट होना चाहिए। एंड डेफिनेटली आपको एक भी क्लास मिस नहीं करनी है, आपको सारी की सारी क्लासेस लाइव क्लास देखनी है ताकि आप यहाँ पे एक रेगुलर शेड्यूल बना पाओ, ठीक है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पे ये भी करते हैं कि सर हम रिकॉर्डिंग बाद में देख लेंगे, ये सारी चीजें अपने को नहीं करनी है क्योंकि बाद कभी आता ही नहीं है, है ना। तो आप तो यहाँ पे एक अच्छा शेड्यूल बना लो और शेड्यूल को फॉलो करना है। शेड्यूल I think हमने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है, उसको आप कंसिस्टेंटली फॉलो करना and I can guarantee you कि आपकी काफी अच्छी परसेंटाइल आएगी। इनफैक्ट हमने डीपीपीज भी ऑलरेडी देना आपको स्टार्ट कर दिया, तो आप डीपीपीज वगैरह सॉल्व कर सकते हो मॉर्निंग टाइम में, इवनिंग टाइम में आपकी सारी क्लासेस लगती है, ठीक है। चलो तो आज का जो चैप्टर हम डिस्कस करने वाले हैं that is trigonometry, ठीक है। तो काफी अच्छे से सारे फॉर्मूलाज को रिवाइज करेंगे एंड बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। इनफैक्ट कल मैंने आपको बताया भी था कि आप थोड़े से फॉर्मूला जो है वो रिवाइज करके आना। अगर आप फॉर्मूला रिवाइज करके आए हो तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं किए तो फटाफट से एक बार पांच मिनट दस मिनट में सारे फॉर्मूलाज देख लेते हैं। उसके बाद ज्यादा से ज्यादा हम फोकस करेंगे कि हम यहाँ पे काफी सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करें। बहुत सारे एनटीए वाले क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, jee main के पीवाईक्यूज डिस्कस करेंगे जो रिसेंट ईयर के हैं, ठीक है। बट एक प्रॉमिस यार मुझे सबसे चाहिए कि आपको थोड़ा सा कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। 45 डेज का Crash Course है, 45 के 45 डेज आपको डे वन से लेके डे 45 तक सब कुछ आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप बीच में आ, एक ही तरीका है, देखो मतलब इन शॉर्ट अगर मैं आपको बताऊं तो आपको अपने कॉम्पिटिटर्स को अगर हराना है ना तो उसका एक ही तरीका है, that is be consistent, ठीक है। एकदम मतलब फुल फॉर्म में आ जाओ, अपने बीस्ट मोड में आ जाओ एंड डेफिनेटली एक भी क्लास मिस नहीं होनी चाहिए, एक भी डीपीपी मिस नहीं होनी चाहिए। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स सब कुछ आपका एकदम फुल फॉर्म में हम यहाँ पे चला रहे हैं, ठीक है। कोई भी रुकावट नहीं है, कोई भी रुकेगा नहीं, झुकेगा नहीं, ठीक है। मतलब पुष्पा पुष्पराज आपको डायलॉग पता ही है, ठीक है, एकदम बिल्कुल झुकेगा नहीं <laughs> ठीक है। तो डेफिनेटली अपने को झुकना भी नहीं है और रुकना भी नहीं है, और फटाफट से इसको आप शेयर भी कर दो, है ना, so that we can start with the class. Trigonometry है, पूरा कवर करेंगे trigonometry, बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे एंड स्पेशली मैं आपको बताने वाला हूं वो वाले क्वेश्चंस जो कि आप यहाँ पे एग्जाम में भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। बहुत सारे टाइप के क्वेश्चंस हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। बिफोर we start एक बार फटाफट इसको शेयर कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर दो। बहुत ही जल्दी एक लाख सब्सक्राइबर्स तक हम पहुंचने वाले, तो जल्दी से इसको बढ़ा दो एंड फटाफट से ये काम भी कर दो। 45 डेज का आपका Crash Course चल रहा है, इसका टाइम टेबल अगर आपको नहीं पता है तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा live daily dot me slash atoms पे।
टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, वहां पे आपको डीपीपीज वगैरह मिल जाएगी, ठीक है। तो डेफिनेटली दोनों काम कर देना फटाफट से। और आगे बढ़ते हैं, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे अगर आप आते हो तो यहाँ पे आप मल्टीपल एजुकेटर से पढ़ सकते हो, लाइव क्लासेस होती है, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी आपके होते हैं, बहुत सारे मल्टीपल बैचेस अभी चल रहे हैं, revision courses, crash courses, multiple teachers यहाँ पे कंडक्ट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इसको आप ज्वाइन कर सकते हो, है ना। कोई भी सब्सक्रिप्शन अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। प्लस और आइकॉनिक दोनों ऑप्शंस यहाँ पे ऑलरेडी अवेलेबल है। NVLIVE is the code, है ना। इसके बारे में डिटेल में एंड में सब कुछ डिस्कस करेंगे कि कैसे लेना है, कब लेना है, है ना, ये सारी चीजें एंड में डिस्कस करेंगे। बट अभी के लिए बस आप ये देख लो, NVLIVE is the code, इसको यूज करोगे तो आपके जो प्राइजेज है वो ऑटोमेटिकली आपको डिस्काउंटेड में मिल जाएगा, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं, एक बार फटाफट कंफर्म कर दो। यस एवरीबॉडी is ready? अरे चालू करे, हाँ बोलोगे तभी करेंगे। यस, फटाफट से इसको शेयर कर दो हर जगह, एक बार टेलीग्राम पे और हर जगह इसको शेयर कर दो, जल्दी से सबको बुला लो एंड फिर स्टार्ट करते हैं। एक एक क्वेश्चन में आपको फटाफट आंसर्स देने हैं, है ना, और एकदम चैट का जो जोश है एकदम हाई रहना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले करेंगे basic formulas and questions. Basic formulas आपको वैसे तो थोड़ा बहुत आइडिया होगा ही, तो फटाफट से देख लेते हैं, ठीक है। जो ये चिंदी वाले फॉर्मूलाज है ये आपको पता ही है ऑलरेडी, तो इसमें कुछ बताने वाला है नहीं। Sine square theta plus cos square theta one, ये सब बचपन और ये सब चिंदी, है ना। नेक्स्ट आप एक बार फटाफट बताते जाना, जो भी चीजें आपको ऑलरेडी आती है वो मैं बस आपको दिखा दूंगा ताकि नोट्स में भी आपका आ जाए। अगर कोई बच्चा ऐसा जो शॉर्ट नोट्स बाद में बना रहा है तो नोट से आप, है ना, बाद में आप नोट डाउन कर सकते हो, बट अभी के लिए तो इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। हाँ, ये वाले जो फॉर्मूलाज है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आप इस साल क्वेश्चन डेफिनेटली एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये फॉर्मूला कितने लोगों को पता है? साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर होता है one minus two sine square cos square, और साइन की पावर सिक्स प्लस कॉस की पावर सिक्स होता है one minus three sine square cos square, है ना। इसका क्विक डेरिवेशन भी करना चाहते हो तो बहुत ही छोटा सा फॉर्मूला है, आप शॉर्ट में ऐसे कर सकते हो। देखो साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर है ना, आप सिंपल ऐसे लिख दो sine square plus cos square का होल स्क्वायर। अरे होल स्क्वायर कर सकते हैं ना, सिंपल सी बात है। होल स्क्वायर कर दोगे तो आप कितना माइनस करना पड़ेगा आपको, जो भी इसका मिडल टर्म है तो मिडल टर्म को माइनस करना पड़ेगा ना, तो मिडल टर्म आएगा two sine square cos square. बस शॉर्ट में कर लिया करो, ये पूरा साइन थीटा कॉस थीटा लिखने की जरूरत नहीं होती है, थोड़ा स्मार्टली कर लोगे तो बस आपको दिख गया होगा, है ना। Sine square theta plus cos square theta one होता है, तो हेंस प्रूव्ड, एक लाइन में मतलब ये वाला फॉर्मूला आप प्रूव कर सकते हो, one minus two sine square theta cos square theta आ जाएगा। सिमिलरली नीचे वाला भी निकाल सकते हो आप, ठीक है। नीचे वाला निकाल के दिखाऊं कि हो जाएगा, सारे बच्चे कह रहे हैं नेक्स्ट <laughs> तो आगे बढ़ते हैं। वैसे ये वाला फॉर्मूला भी अगर आप डिराइव करना चाहो तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। मैं बता ही देता हूं, चलो थोड़ा सा एक मिनट का टाइम लगेगा, ज्यादा नहीं लगेगा। साइन की पावर सिक्स प्लस कॉस की पावर सिक्स, बस एक सेकंड का टाइम लगेगा। फटाफट से इसमें a cube plus b cube लगा सकते हो, तो a cube plus b cube लगाएंगे तो क्या आएगा, इसको ऐसे लिख देना पहले तो, ठीक है ना, a cube plus b cube, इस फॉर्मेट में लिख लो और फटाक से फॉर्मूला लगा दो, आपका आ जाएगा। यहाँ पे क्या आएगा, ए प्लस बी, ठीक है, तो ये ए प्लस बी, फिर ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब साइन की पावर फोर, फिर बी स्क्वायर तो कॉस की पावर फोर, और प्लस, प्लस नहीं माइनस आएगा क्योंकि आप A cube plus B cube लगा रहे हो, तो minus sine square cos square आ जाएगा ना, है ना, A square plus B square minus A B, तो minus sine square cos square ये आ जाएगा। तो आपको दिख ही गया होगा ये sine square plus cos square one, अरे चिंती ना, मतलब समझ गए, ये sine square plus cos square कितना होता है, वन होता है। और इसका वैल्यू आप क्या लिख दोगे, यहाँ पे हमने ऑलरेडी डिराइव कर लिया है, साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर का वैल्यू होता है वन माइनस, इसका वैल्यू पुट कर दो बस आप, तो ये है one minus two sine square cos square और minus sine square cos square. अरे दिख गया, आंखों में चमक आ गई होगी, ठीक है, इसके आगे मुझे कुछ बोलने की जरूरत है क्या? आंखों में चमक आएगी नहीं, ये आंखों में चमक आती रहनी चाहिए, ठीक है, एंड डेफिनेटली चैट में हार्ट्स भी आते रहने चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन का आंसर कौन बताएगा सबसे पहले, ठीक है, जल्दी से, एक क्वेश्चन है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल और चिंदी क्वेश्चन भी है, तो जल्दी से इसका आंसर बता दो। एस एन आपको गिवन है, आपको ये ये सारी चीजें निकालनी है, ठीक है, एकदम फटाफट होना चाहिए, एक मिनट के अंदर सबका आंसर आ जाना चाहिए, ठीक है, यस, जल्दी से आंसर बताओ यार। अरे यार अभी तक आंसर ही नहीं आ रहे तुम्हारे, क्या कर रहे हो पता नहीं। अरे हो जाना चाहिए ना। ये एस फोर का क्या मतलब है, यहाँ पे आप ऐसे कर लो ना, एस फोर का मतलब है एन का वैल्यू फोर डाल दो, तो एन का वैल्यू फोर डाल देंगे तो कॉस की पावर, शॉर्ट में लिख दूं क्या मैं, शॉर्ट में लिख देता हूं, एन का वैल्यू फोर पुट कर दो एस फोर, तो वो आ जाएगा कॉस की पावर फोर प्लस साइन की पावर फोर, सिंपल, और माइनस टू टाइम्स एस सिक्स, तो वो हो जाएगा कॉस की पावर सिक्स प्लस साइन की पावर सिक्स। अभी अभी आपको मैंने फॉर्मूलाज बता दिए, लगा दो सिंपल, है ना। तो ये पावर फोर पावर फोर क्या होता है, ये पावर फोर पावर फोर होता है one minus two sine square cos square, और इसका वैल्यू क्या होता है, ये होता है one minus three sine square cos square. अरे चिंदी चमका कि नहीं, कितने लोगों को चमक गया? इसको ओपन करोगे तो कितना आ जाएगा, यहां से आ जाएगा थ्री माइनस सिक्स, ये आ जाएगा six sine square cos square minus two, और यहां पे बन जाएगा plus six sine square cos square. तो ये कैंसिल हो गया ना, प्लस सिक्स और माइनस सिक्स, तो आंसर वन आ गया। क्या बात है, मतलब काफी सारे लोगों का पहले ही आंसर आ गया था, मतलब एनवीएंस मचा रहे। हमने जो डायलॉग पहले बोला था एनवीएंस टुडे आईआईटीएंस टुमारो, वो सच हो रहा है धीरे धीरे। चलो आ, ये jee main का क्वेश्चन एक ट्राई करेंगे, है ना, 2014 का है, काफी चिंदी है। इसमें आपको ये गिवन है, तो बस के का वैल्यू फोर पुट कर दो, F four minus F six, है ना। तो ये सिंपल क्वेश्चन है, के का वैल्यू फोर पुट करोगे तो बेसिकली वन बाई फोर ये बन जाएगा साइन की power four x plus cos की पावर फोर एक्स, ये आ गया, ये आपका एफ फोर आ गया। और एफ सिक्स निकालने के लिए के का वैल्यू सिक्स पुट कर दो, तो के का वैल्यू सिक्स पुट करेंगे तो वन बाई सिक्स और साइन की पावर सिक्स प्लस कॉस की पावर सिक्स। अरे चिंदी, ठीक है, तो अब इसके फिर से आपको वही फॉर्मूलाज लगाने हैं, ठीक है। तो साइन की पावर फोर प्लस कॉस की पावर फोर, अगेन मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, one minus two sine square cos square.
अरे शॉर्ट में लिख लिया करो, टाइम बचेगा, ठीक है। तो ये और minus one by six one minus three sine square cos square, क्योंकि ये पावर सिक्स पावर सिक्स है ना, तो अगेन आपको चमक गया होगा, हाँ ऑप्शन बी आ जाएगा, बहुत बढ़िया, ठीक है, क्योंकि ये वाला जो टर्म है ना ये तो कैंसिल हो जाएगा। देखो अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो one by four minus sine square cos square, इधर कितना आ जाएगा two by four, two by four is one by two ना, अरे सिंप्लीफाई करो ना, टू बाई फोर तो वन बाई टू, चमका। इसको अंदर मल्टीप्लाई करो तो माइनस वन बाई सिक्स और minus minus plus sine square cos square, और इधर आएगा थ्री बाई सिक्स, तो three by six is also one by two, तो ये कैंसिल हो गया, ये माइनस ये प्लस, तो one by four minus one by six, one by four minus one by six आ गया आपका answer, which is how much, ये आपका आ जाएगा वन बाई ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि basically two by twenty four आएगा, तो two by twenty four is one by twelve, समझ गया, option B is the answer. आगे बढ़े, यस नेक्स्ट, जल्दी से आगे बढ़ते हैं, काफी सारे क्वेश्चन आज अपने को करने हैं, है ना, कुछ ज्यादा ही क्वेश्चन है। देखो इस तरह का क्वेश्चन ना बिल्कुल आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, इस इसमें कॉन्सेप्ट आप समझ लेना, ये रिपीट होने के हाई चांसेस है, तभी मैं आपको बता रहा हूं। इसमें कॉन्सेप्ट होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये, अब जिन लोगों को दिख जाएगा उनसे सॉल्व हो जाएगा, भाई जो दिखता है वो वही सॉल्व कर पाता है, ठीक है, तो आपको देखना इंपॉर्टेंट है। तो कि, कि, कितने लोगों को दिख रहा है कि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, दिख रहा है कि नहीं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है? अरे ऐसे सॉल्व करेंगे, 15 और साइन की पावर 4 है, 15 साइन की पावर 4, और ये जो कॉस की पावर 4 है ना उसको आप लिख दो कॉस स्क्वायर का स्क्वायर, और कॉस स्क्वायर को लिख दो 1 माइनस साइन स्क्वायर, मतलब टोटल आप साइन में कन्वर्ट कर लो, 1 माइनस साइन स्क्वायर, तो ये कॉस स्क्वायर और कॉस स्क्वायर का square this is equal to 6। तो अब तो दिख गया होगा साइन स्क्वायर में ये क्वाड्रेटिक है, साइन स्क्वायर थीटा में या साइन स्क्वायर अल्फा आप बोल दो उसमें क्वाड्रेटिक है। ये आ गया साइन की पावर 4 प्लस 10 इंटू यहाँ पे आ जाएगा 1 minus two sine square plus sine की power 4 this is equal to 6। अरे चमका कि नहीं? तो सिंपल, यस। अब आगे कैसे करेंगे इसको, आगे करने के लिए 15 साइन की power 4 plus 10 minus 20 sine square, मतलब ये फैक्टराइज हो जाएगा, यहां से आपका परफेक्ट स्क्वायर आ रहा होगा। इस तरह का जो क्वेश्चन है ना इसमें कॉन्सेप्ट आप समझ लेना, क्योंकि हो सकता है ये क्वेश्चन रिपीट ना हो बट कॉन्सेप्ट ये रिपीट हो सकता है। ऐसा एक जेई एडवांस में भी क्वेश्चन है इनफैक्ट। खैर हम एडवांस क्वेश्चन की अभी बात नहीं करें, jee main पे फोकस करते हैं। तो ये क्वाड्रेटिक दिख गई सबको, है ना, 15 और यहां से 10 तो कितना आ जाएगा 25 साइन की पावर 4, मिडल टर्म ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी साइन का स्क्वायर, और ये 10 माइनस सिक्स, तो 10 माइनस सिक्स कितना हो गया प्लस 4। अभी इसको ध्यान से देखो, ये परफेक्ट स्क्वायर है, ये कितने लोगों को दिख गया? अगर आप इसको फैक्टराइज करोगे तो आपको दिख रहा होगा कि ये परफेक्ट स्क्वायर है। ये किसका परफेक्ट स्क्वायर है? ये 5 साइन स्क्वायर माइनस टू का होल स्क्वायर दिख रहा है सबको। ये कितने लोगों को दिख गया? अरे मतलब बेसिकली फैक्टराइज करोगे ना, तो फैक्टराइज करोगे तो ये परफेक्ट स्क्वायर है, क्योंकि आपका मिडिल टर्म आएगा टू ए बी, तो two into five into two दिख गया ना, ट्वेंटी है वहां पे, तो दिख गया होगा, ठीक है। तो यहां से साइन स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा, टू बाई फाइव आ जाएगा। अगर साइन स्क्वायर का वैल्यू टू बाई फाइव है तो कॉस स्क्वायर का वैल्यू थ्री बाई फाइव ना, क्योंकि sine square plus cos square one होता है। ये कितने लोगों को चमका? साइन स्क्वायर का वैल्यू टू बाई फाइव है तो कॉस स्क्वायर होता है वन माइनस साइन स्क्वायर, तो वन में से माइनस कर दो, ये थ्री बाई फाइव आएगा। अब अब इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो बस आप, तो इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करना था, ये क्वेश्चन आया था, बताओ, है ना, काफी चिंदी क्वेश्चन है, कर लोगे इस तरह के क्वेश्चन। तो बेसिकली आपसे पूछा है ये 27 अपॉन, इसको कॉस में कन्वर्ट कर दो क्योंकि कॉस का वैल्यू अपने पास ऑलरेडी है, है ना। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, ये सी की पावर सिक्स जो है इसको आप लिख दो कॉस स्क्वायर अल्फा का क्यूब, ऐसे लिख सकते हैं, पावर सिक्स है। और यहां पे क्या आ जाएगा एट अपॉन ये आ जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा इसका क्यूब। अरे चमका कि नहीं? तो बस अब दोनों का वैल्यू पुट कर दो। कॉस स्क्वायर का वैल्यू आपके पास ऑलरेडी है थ्री बाई फाइव, इसका क्यूब आ जाएगा, और प्लस साइन स्क्वायर का वैल्यू आपके पास ऑलरेडी है टू बाई फाइव। तो इसको सिंप्लीफाई करना जरा, कितना आ रहा है ये 27 27 कैंसिल हो जाएगा, ये 27 27 कैंसिल, ये 8 और 8 कैंसिल, तो 125 प्लस 125 मतलब 250 आ रहा है फाइनल आंसर। ये चमका कि नहीं? तो फाइनल आंसर 250। क्या बात है यार, काफी लोगों का आंसर आ गया है, बहुत बढ़िया। 250 is the answer. Very चिंदी क्वेश्चन, सिंपल कर लोगे इस तरह का क्वेश्चन, ये ध्यान रखना ये रिपीट होने के चांसेस है। तो ये क्वाड्रेटिक होती है जब भी पावर फोर पावर फोर नोट कर लो, अपने शॉर्ट नोट्स में डाल लो, इस तरह का क्वेश्चन आने के चांसेस है। क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक को सॉल्व करके निकाल लोगे और फिर ये चेंज कर देंगे, इसकी जगह कुछ और पूछ लेंगे जिसमें आपको साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर का वैल्यू पुट करना होगा बस, तो पुट करके सॉल्व कर लेना बेसिकली एग्जाम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कास्ट रूल। अब ये कास्ट रूल में पहले बता दो कितने लोगों को दिक्कत आती है, उसके हिसाब से मैं पढ़ाऊंगा। इसमें कुछ कुछ लोगों को दिक्कत आती है, थोड़ा थोड़ा मैं आपको बेसिक बता देता हूँ, है ना, तो ताकि जिसको दिक्कत है वो थोड़ा क्लियर कर लो फटाफट पांच मिनट में, ओके। तो कास्ट रूल में बेसिकली ये होता है कि यहां से आप स्टार्ट करते हो सी ए एस टी। इसका मतलब क्या होता है, ये सी ए एस टी का मतलब होता है यहाँ पे ये जो ये फोर्थ क्वाड्रेंट है, ठीक है, ये कौन सा क्वाड्रेंट है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, ये सेकंड क्वाड्रेंट है और ये थर्ड क्वाड्रेंट है, ओके। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे एंगल पॉजिटिव होते हैं, ऑल पॉजिटिव, ए का मतलब ऑल। यहाँ पे साइन पॉजिटिव होता है, ठीक है, यहाँ पे टेन पॉजिटिव होता है और यहाँ पे कॉस पॉजिटिव होता है। अगर साइन पॉजिटिव है सेकंड क्वाड्रेंट में तो साइन का रेसिप्रोकल भी पॉजिटिव होगा ना, वन अपॉन साइन, और वन अपॉन साइन होता है कोसिक, तो कोसिक भी पॉजिटिव होगा, ठीक है, ये पॉजिटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा। थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव है, अगर टेन पॉजिटिव है तो उसका उल्टा होता है कॉट, तो कॉट भी पॉजिटिव होगा। और यहां पे कॉस पॉजिटिव है, अगर कॉस पॉजिटिव है तो उसका उल्टा होता है सीक, वो भी पॉजिटिव होगा, ठीक है। मतलब ओवरऑल आप ये समझ लो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब कुछ पॉजिटिव है, यहां पे साइन और कोसिक पॉजिटिव है, उसके अलावा चारों के चारों नेगेटिव है। टोटल छह होते हैं ना ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस। ये थर्ड क्वाड्रेंट में ये दोनों पॉजिटिव है, इसके अलावा चारों के चारों नेगेटिव।
और फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस और सीक पॉजिटिव है, उसके अलावा जो चारों है वो नेगेटिव है, ठीक है। तो एक तो आपको ये ध्यान रखना है। और एक और रूल हमने यहाँ पे पढ़ा था जिसको हम बोलते हैं रिडक्शन फॉर्मूला। वो रूल बहुत ही सिंपल है, अगर आपके पास के पाई आता है तो यहाँ पे जो भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है that will remain same. अगर के पाई का फैक्टर आता है तो trigonometric function will remain same. लेकिन अगर के पाई बाई टू का फैक्टर आता है, के इंटू पाई बाई टू है ना, के का वैल्यू कुछ ना कुछ ऑड होना चाहिए, क्योंकि अगर इवन हुआ तो, तो टू के साथ कैंसिल हो जाएगा ना, तो के का वैल्यू ऑड होना चाहिए। अगर के पाई बाई टू वाला फॉर्मेट आता है तो जो साइन है वो कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब बेसिकली कन्वर्जन ये होता है कि sine will get converted to cos. अगर कॉस का क्वेश्चन है तो it will get converted to sine. अगर टेन का क्वेश्चन है तो, तो tan will get converted to cot and cot will get converted to tan, vice versa, ठीक है। सिमिलरली सीक और कोसीक, ये आपने बचपन में भी पढ़ा होगा ना, इसको हम बोलते थे कॉम्प्लीमेंट्री एंगल आइडेंटिटी। आपने टेंथ स्टैंडर्ड में ये तो पढ़ा ही होगा, है ना। टेंथ स्टैंडर्ड में ये काफी लोग पढ़ते हैं साइन 90 माइनस थीटा, तो वो होता है कॉस थीटा, तो ये वही तो है। 90 मतलब क्या, पाई बाई टू, तो यहाँ पे भी तो पाई बाई टू है। और ये प्लस माइनस कैसे डिसाइड करते हैं? प्लस माइनस डिसाइड करते हैं क्वाड्रेंट से। इसमें दो चीजें हैं, मतलब एक तो आपको मैग्नीट्यूड देखना पड़ेगा, एक आपको साइन देखना पड़ेगा, ठीक है। एग्जांपल से समझते हैं, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। जैसे फॉर एग्जांपल ये सारे एग्जांपल्स के आंसर्स बताओ। चलो पहला वाला example sine of pi minus theta. तो सबसे पहले तो ये देख लो कि यहाँ पे पाई है, तो सिंस यहाँ पे पाई है तो यहाँ पे जो भी होगा वो सेम रहेगा, तो ये साइन साइन का साइन ही रहेगा, साइन का कॉस नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो साइन का साइन रहेगा। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो पाई बाई टू है, तो सिंस पाई बाई टू है तो साइन का कॉस हो जाएगा। अब दोनों में आप चेक करो कि पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा, तो वो डिपेंड करेगा क्वाड्रेंट पे। तो पाई माइनस थीटा मतलब कौन सा क्वाड्रेंट, पाई माइनस थीटा मतलब पाई यहाँ पे आता है, ठीक है, this is pi. अब पाई माइनस थीटा, जब भी आपको माइनस करना होता है आप कौन सा डायरेक्शन में जाते हो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, है ना। तो माइनस का मतलब होता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन, प्लस का मतलब होता है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। बस ये कन्वेंशन आप ध्यान रखो। तो पाई माइनस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट है, ये अपना सेकंड क्वाड्रेंट है। अगर सेकंड क्वाड्रेंट है तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन, इसको देखते हैं हमेशा, इसको नहीं देखते, जो ओरिजिनल क्वेश्चन होता है ना उसको देखते हैं। तो यहाँ पे साइन को चेक करना है कि कॉस को चेक करना है, अपने को साइन को ही चेक करना है। साइन मतलब S I N, S I N का साइन चेक करना है बेसिकली, ठीक है। तो फोर्थ ये सेकंड क्वाड्रेंट आ जाएगा। सेकंड क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पे प्लस आएगा। ये चमका कि नहीं। सिमिलरली अगले वाले में बताओ pi by two minus theta, वो तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो पॉजिटिव ही आएगा, तो इसका आंसर प्लस कॉस थीटा आएगा। अगले वाले का आंसर बताओ, ये पाई प्लस थीटा, तो ये पाई प्लस थीटा कौन सा क्वाड्रेंट है, ये थर्ड क्वाड्रेंट है, तो थर्ड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा, टेन।
थर्ड क्वाड्रेंट में जो टेन होता है वो पॉजिटिव होता है ना, सी ए एस टी, तो टेन पॉजिटिव होता है, तो यहाँ पे आंसर आपका पॉजिटिव आएगा। और सिंस यहाँ पे पाई का मल्टीपल है, अगर पाई का मल्टीपल होता है तो यहाँ पे जो भी है वही यहाँ पे भी रहेगा, इट विल नॉट चेंज. तो टेन का टेन ही रहेगा, है ना, टेन है तो टेन ही रहेगा और थीटा लगा दो बस आप, तो प्लस टेन थीटा आ जाएगा। अगले वाले का बताओ, इसमें ये समझ में आ रहा है सबको, ये थ्री पाई बाई टू किधर पाया जाता है? थ्री पाई बाई टू देखो यहाँ पे ये जीरो है, यहाँ पे पाई बाई टू आएगा, यहाँ पे पाई आएगा, यहाँ पे थ्री पाई बाई टू आएगा, उसके बाद यहाँ पे टू पाई आएगा, उसके बाद यहाँ पे फाइव पाई बाई टू आएगा, और इसी तरह से ये चलता जाएगा, ठीक है, इसी तरह से ये चलता जाएगा। तो three pi by two plus theta, ये थ्री पाई बाई टू है, three pi by two plus theta, आपको एंटी क्लॉकवाइज जाना पड़ेगा क्योंकि प्लस बोला है, तो थ्री पाई बाई टू में ऐड करो समथिंग, तो ये थ्री पाई बाई टू है नीचे की तरफ, उसमें आपने प्लस कर दिया तो फोर्थ क्वाड्रेंट में चला जाएगा ये। तो ये कौन, ये जो एंगल है वो फोर्थ क्वाड्रेंट में है, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में सीक क्या होता है, पॉजिटिव होता है कि नेगेटिव होता है? फोर्थ क्वाड्रेंट में सीक होता है पॉजिटिव, यहां से देख लो ना, फोर्थ क्वाड्रेंट में सीक होता है पॉजिटिव, तो आपका जो भी आंसर आएगा इतना कंफर्म है कि प्लस आएगा। अब बताओ कि यहाँ पे चेंज होगा कि नहीं होगा। यहाँ पे के पाई बाई टू है, अगर के पाई बाई टू है तो चेंज होगा, किसमें चेंज होगा? यहाँ पे सीक है तो सीक किसमें कन्वर्ट होता है, कोसीक में, तो sec will get converted to cosec. अरे चमका कि नहीं, तो कोसीक थीटा आ जाएगा बस सिंपल, इसका आंसर होगा प्लस कोसीक थीटा, ठीक है। इसका आंसर बताओ इलेवन पाई बाई टू कहां पे पाया जाएगा? तो देखो यहां पे थ्री पाई बाई टू, फिर फाइव पाई बाई टू, फिर अगला अगला कौन सा आएगा, ये पाई बाई टू, फिर थ्री पाई बाई टू, फिर फाइव पाई बाई टू, फिर अगला आएगा seven pi by two, seven pi by two यहां पे आएगा, उसके बाद नाइन पाई बाई टू यहां पे आएगा, उसके बाद इलेवन पाई बाई टू यहां पे आएगा, ठीक है। तो यहां नीचे की तरफ है इलेवन पाई बाई टू, आपको देखना है eleven pi by two minus theta, तो ये इलेवन पाई बाई टू है नीचे की तरफ। अब आपको बोल रहा है माइनस, माइनस मतलब क्लॉकवाइज, तो आप क्लॉकवाइज चलो यहां से, है ना, माइनस बोला ना, तो ये ये eleven pi by two minus theta, तो ये वाला क्वाड्रेंट आ जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट आ जाएगा, मतलब बेसिकली ये जो एंगल है वो आपका थर्ड क्वाड्रेंट में है। तो थर्ड क्वाड्रेंट में कॉट क्या होता है, पॉजिटिव या नेगेटिव? थर्ड क्वाड्रेंट में कॉट होता है पॉजिटिव, ठीक है। और यहां पे के पाई बाई टू है, अगर के पाई बाई टू है मतलब इट विल चेंज, अगर के पाई है तो इट विल नॉट चेंज, अगर के पाई बाई टू है तो इट विल चेंज. तो कॉट किसमें चेंज हो जाएगा, तो यहां से देख लिया करो, cot will change to tan, okay, तो टेन में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये बेसिकली आपका आंसर आएगा टेन थीटा। अरे अब तो आपको कास्ट रूल एकदम क्लियर हो गया होगा, पांच मिनट मांगे थे, हो गया ना क्लियर, खत्म सबको। जिनको नहीं आता था उनको भी क्लियर हो गया, जिनको आता था उनको तो क्लियर ही था <laughs> ठीक है। इसका आंसर बता दो, सेवन पाई, सेवन पाई यहां पे आएगा, है ना, pi, three pi, five pi, seven pi, ये सारे इधर आएंगे, तो सेवन पाई मतलब ये इस तरफ। अब आपको बोल रहा है seven pi plus theta, anti clockwise चलो, सेवन पाई तो ये है और प्लस थीटा है ना, एंटी क्लॉकवाइज चलोगे तो थर्ड क्वाड्रेंट में पहुंच गए। थर्ड क्वाड्रेंट में ये सीक क्या होता है, नेगेटिव होता है, थर्ड क्वाड्रेंट में सीक होता है नेगेटिव, तो इसका आंसर माइनस आएगा। और यहाँ पे के पाई है, तो सिंस के पाई है तो इट विल रिमेन सेम, तो सीक थीटा का सीक थीटा ही रहेगा, तो इसका आंसर आएगा माइनस सीक थीटा। ये चमका कि नहीं? ये कितने लोगों को चमक गया? यस, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलो। अच्छा, नेगेटिव एंगल्स के लिए भी अगेन आपको याद होना चाहिए, नेगेटिव एंगल्स में बस ये जो कॉस होता है ना और सीक होता है, इसके अंदर अगर नेगेटिव आएगा तो नेगेटिव बाहर नहीं निकलेगा, बाकी सब में बाहर निकलेगा। केवल कॉस और सीक में देखो नेगेटिव बाहर नहीं निकलेगा, बाकी सब में नेगेटिव बाहर। अगर साइन ऑफ माइनस थीटा है तो minus sine theta, tan of minus theta है तो माइनस टेन थीटा, सब में नेगेटिव बाहर निकलेगा। देखो इधर भी निकल रहा है, इधर भी निकल रहा है, बस इन दोनों में नेगेटिव बाहर नहीं निकलता है, ठीक है। तो अगेन मतलब simple odd function even function वाला आपको पता ही, फंक्शंस आपने पढ़ ही लिया है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन करो चलो फटाफट, है ना। ये मतलब वन ऑफ द पीवाईक्यू ही है, इसको जल्दी से बता दो, इसका फाइनल आंसर आपको बताना है, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है, अच्छा देखो इसमें ट्रिक है, मैं आपको एक ट्रिक बता दूं। इसकी जितने भी पावर है वो इवन है, देखो इसकी पावर फोर है, पावर फोर है, पावर सिक्स है, पावर सिक्स है। तो अगर नेगेटिव भी हुआ है ना, यहाँ पे जैसा हम ये गेम कर रहे थे ना कि पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, बार बार चेक कर रहे थे, यहाँ पे चेक करने की जरूरत है क्या? क्योंकि मान लो कि इसका आंसर अगर माइनस साइन अल्फा भी आ रहा है या माइनस कॉस अल्फा नेगेटिव भी आ रहा है, बट पावर तो इवन है ना, तो सिंस पावर इवन है तो क्या अपने को यहाँ पे प्लस माइनस का गेम करना चाहिए? नहीं करना चाहिए ना। बस आप ये चेक कर लो कि भाई साइन का साइन रहेगा कि साइन का कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, बस इतना चेक कर लो। पावर तो इवन ही है, तो अगर नेगेटिव भी हुआ तो भी अल्टीमेटली वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा जब आप पावर फोर करोगे, तो अपने को साइन वाला गेम करना ही नहीं पड़ेगा इसमें, ठीक है। तो आप सिंपल बस यहाँ पे थ्री लिखा हुआ है, ब्रैकेट में ये ये के पाई बाई टू है, तो सिंस के पाई बाई टू है तो ये जो साइन है वो कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो ये कॉस में कन्वर्ट कर दो, कॉस की पावर फोर अल्फा बन जाएगा ये। यहाँ पे के पाई है तो सिंस के पाई है तो साइन का साइन ही रहेगा, साइन की पावर फोर अल्फा ये आ गया। फिर इसके बाद है माइनस टू, ठीक है, यहाँ पे माइनस और टू, फिर ये साइन और के पाई बाई टू है, फिर से अगर के पाई बाई टू है तो ये कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, कॉस की पावर सिक्स। और सिमिलरली यहाँ पे के पाई है तो सिंस के पाई है तो साइन का साइन ही रहेगा, ठीक है, तो साइन का साइन ही रहेगा। तो ये क्वेश्चन बन गया। तो बेसिकली ये क्या बन गया, ये इसका फॉर्मूला होता है ना one minus two sine square cos square, और इसका फॉर्मूला होता है one minus three sine square cos square, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये कैंसिल हो जाएगा, देखो ये कैंसिल हो जाएगा, this and this will get cancel, क्योंकि ये प्लस सिक्स है और ये माइनस सिक्स है। दिख गया कितने लोगों को दिख गया? तो आंसर कितना आ जाएगा, थ्री माइनस टू आ जाएगा, यहां से थ्री और यहां से टू, तो थ्री माइनस टू वन आ जाएगा फाइनल आंसर। यस, तो ये जल्दी जल्दी आप कर पा रहे हो क्या?
फटाफट से सबके आंसर्स आ रहे हैं, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ग्राफ ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के बारे में, ठीक है। तो ग्राफ में सबसे पहले साइन एक्स का ग्राफ, मेरे ख्याल से अगेन ग्राफ अगर आपको ऑलरेडी याद है तो फटाफट से एक बार देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं। साइन एक्स, और मुझे डोमेन और रेंज बता दो बस। तो साइन एक्स का डोमेन क्या होता है, है ना, फटाफट से यहाँ पे लिखते जाओ। डोमेन होता है एक्स एलिमेंट ऑफ आर, हर जगह फंक्शन डिफाइंड है, कोई भी दिक्कत है क्या साइन एक्स को? साइन एक्स को लाइफ में कोई दिक्कत ही नहीं है, साइन है ही पापी इंसान। साइन का मतलब होता है सिन, एस आई एन, सिन होता है, सिन मतलब पापी इंसान। पापी इंसानों को कोई लाइफ में कोई कमी थोड़ी ना रहती है। डोमेन इसका है, और रेंज क्या होगा? रेंज इसका होगा माइनस वन से वन, मतलब ये कितना भी फैल जाए रहेगा तो ये माइनस वन और वन के बीच में ही ना जाएगा, कहाँ इन्फिनिटी थोड़ी चला जाएगा भाई, ऐसे ऐसे ही तो करेगा पानी पानी वाला डांस, बट रहेगा तो माइनस वन और वन के बीच में ही ना, ठीक है। सिमिलरली कॉस एक्स, तो कॉस एक्स का डोमेन, कॉस एक्स का रेंज, तो डोमेन क्या आएगा? कॉस एक्स का डोमेन भी एक्स एलिमेंट ऑफ आर, हर जगह फंक्शन डिफाइंड है, और रेंज, रेंज वही आएगा माइनस वन से वन। इसमें डिफरेंस यही होता है कि बस यहां से स्टार्ट होता है, है ना, ये वन से स्टार्ट होता है बस, वो जीरो से स्टार्ट होता है, ये वन से स्टार्ट होता है, that is the only difference. फिर टेन एक्स का graph, y equal to tan x, increasing function होता है, ठीक है, इंक्रीजिंग फंक्शन है ना, ऐसे इंक्रीज कर रहा है, और इसका डोमेन तो ये पाई बाई टू पे डिफाइंड नहीं होगा। यहां पे देखो ना, पाई बाई टू पे कोई ग्राफ आ रहा है क्या? पाई बाई टू पे, माइनस पाई बाई टू पे, इन सारे पॉइंट्स पे फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा। मतलब बेसिकली टेन एक्स होता है sine x by cos x, sine x divided by cos x होता है ना, जहां पे भी कॉस एक्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा वहां पे टेन एक्स को लाइफ में प्रॉब्लम आएगी। अगर कॉस एक्स जीरो हो गया तो डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो प्रॉब्लम आएगी ना भाई। तो इसका डोमेन क्या होगा? इसका डोमेन होगा सब कुछ, लेकिन ये सारे पॉइंट्स हटाओ, minus pi by two, plus pi by two, three pi by two, five pi by two, seven pi by two, ये सारे हटाने पड़ेंगे। मतलब basically two n plus one pi by two है ना, odd multiple of pi by two, ये सारे पॉइंट्स आपको हटाने पड़ेंगे। यस, ये चमका कि नहीं? फटाफट से ये समझ में आया? Yes, odd multiple of pi by two, क्यों? क्योंकि pi by two, three pi by two, five pi by two, ये सारे हटाने पड़ेंगे। और रेंज क्या आएगा? What is the range of the function? Range of the function will be minus infinity से प्लस इन्फिनिटी, ठीक है ना, क्योंकि माइन एकदम एकदम पाताल लोक से स्टार्ट हो रहा है ना ग्राफ, और आसमान को जा रहा है भाई, ये एकदम जमीन में से स्टार्ट हुआ ग्राफ, देखो यहां से स्टार्ट हुआ और जा ऐसे रहा है आसमान, ठीक है, आसमान को जा रहा है, पाताल लोक से स्टार्ट हुआ, इसीलिए माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी इसका रेंज है। कॉट एक्स का ग्राफ होता है डिक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है। कॉट एक्स कहां पे नॉट डिफाइंड होगा? कॉट एक्स आप बोल सकते हो cos x by sine x, जहां पे भी साइन एक्स का वैल्यू जीरो हो जाएगा और साइन एक्स का वैल्यू जीरो होता है एन पाई पे, सबको पता ही है। तो इसका डोमेन क्या आ जाएगा, इसका डोमेन आ जाएगा सब कुछ minus n pi where n is integer, है ना। काफी लोग ये भी पूछते हैं कि सर ये एन एन क्या कर रहे हो, एन भाई एन वी सर का एन होता है, हम कर सकते हैं, और एन इंटीजर होता है, ठीक है। <laughs> तो ज्यादा मतलब कंफ्यूज मत होना। और रेंज क्या है इसका, इसका भी रेंज है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, क्योंकि ये आसमान से स्टार्ट हो रहा है और धीरे धीरे डिग्रेड हो रहा है, ठीक है। ये वो बच्चा है जिसने फर्स्ट डे को तो देखा 45 days crash course, फिर सेकंड डे को नहीं देखा, थर्ड को भी नहीं देखा, ये धीरे धीरे गया। <laughs> ठीक है। तो आपको कंसिस्टेंटली टेन एक्स का ग्राफ मेंटेन करना है, आपको ऐसे जाना है एकदम, ठीक है। इंक्रीजिंग फंक्शन होना चाहिए हमारी मेहनत। ओके, और आगे बढ़ते हैं। इसमें हमने एक शॉर्टकट पढ़ा था, अगर आपको कितने लोग ऐसे हैं जिनको कोसिक एक्स और सीक एक्स का ग्राफ याद करने में दिक्कत होती है, उसके लिए एक शॉर्टकट है। शॉर्टकट ये है कि उल्टी टोपी पहनाओ। क्या शॉर्टकट है? उल्टी टोपी पहनाओ, ठीक है, यही शॉर्टकट है, उल्टी टोपी पहना दो। मतलब बेसिकली अगर आपको सीक एक्स का ग्राफ बनाना है, मान लो मुझे इसका ग्राफ बनाना है y equal to sec x, तो सीक एक्स का ग्राफ बनाने के लिए पहले कॉस एक्स का ग्राफ बना लो। ये जो रेड वाला आपको दिख रहा है ना, वो कॉस एक्स का ग्राफ है। अब जहां जहां पे कॉस एक्स जीरो है वहां पे आप एक डॉटेड लाइन बना लो, ठीक है। जहां पे भी कॉस एक्स जीरो है, यहां पे भी कॉस एक्स का वैल्यू जीरो आ रहा है, तो यहां पे भी आप एक डॉटेड लाइन बना लो, ठीक है। सिमिलरली यहां पे भी एक डॉटेड लाइन बन रही होगी, सिमिलरली यहां पे भी एक डॉटेड लाइन बन रही होगी। तो ये डॉटेड लाइन बना लो और उल्टी टोपी पहना दो। यहां पे देखो ये इस तरह का आ रहा है ना ग्राफ, ये इस तरह का मतलब कटोरा समझ लो, तो ये उल्टी टोपी पहना दो आप। यहाँ पे नीचे की तरफ है तो वो ऊपर की तरफ हो जाएगा, यहाँ पे ऊपर की तरफ है पैराबोला टाइप का तो ये नीचे की तरफ हो जाएगा। उल्टी टोपी पहनाओ, ठीक है। ये जो शॉर्टकट है वो कोसिक में भी वैलिड है। तो अगर आपको कोसिक एक्स का ग्राफ चाहिए तो साइन एक्स का ग्राफ बनाओ। ये जो रेड रेड वाला ग्राफ है वो साइन एक्स का ग्राफ है। अब जहां पे भी साइन एक्स का वैल्यू जीरो होगा, है ना, जहां पे भी साइन एक्स का वैल्यू जीरो होगा वहां पे कोसिक एक्स डिफाइंड नहीं होगा ना, क्योंकि कोसिक एक्स होता है one upon sine x, cosec x is one upon sine x. जहां पे साइन एक्स का वैल्यू जीरो होगा वहां पे डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा, तो लाइफ में दिक्कत ही दिक्कत, डिनोमिनेटर जहां पे भी जीरो हो जाएगा। तो बेसिकली इसका डोमेन क्या आएगा, चलो डोमेन भी बताओ। ग्राफ तो आपको याद हो गया कि भाई उल्टी टोपी पहना देना, तो ग्राफ तो याद हो गया। डोमेन बताओ, domain sine x equal to zero जहां पे भी होगा वहां पे फंक्शन not define, मतलब एन पाई को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका डोमेन आएगा r minus n pi, n pi को हटा दो। यहां पे देखो ना, वैसे भी ये वैल्यू है पाई, फिर अगला वैल्यू है टू पाई, ये वाला वैल्यू है माइनस पाई, तो इन सबको हटाना पड़ेगा। अगेन एन इज इंटीजर, तो एन का वैल्यू वन टू थ्री फोर हो सकता है, माइनस वन टू थ्री फोर भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है, ठीक है। एन इज इंटीजर. और रेंज क्या आएगा इसका, रेंज, ये जो दोनों ग्राफ है ना, सीक एक्स और कोसिक एक्स, दोनों का रेंज सेम होता है। और रेंज ये होता है कि भाई ये ब्लू वाला ग्राफ देखो, अगर आप ब्लू वाला ग्राफ देखोगे तो यहाँ पे y का वैल्यू वन है, मतलब y का वैल्यू वन से बड़ा आएगा या तो या तो माइनस वन से कम आएगा, ठीक है। ब्लू वाला ग्राफ माइनस वन और वन के बीच में आपको कहीं पे भी नहीं दिख रहा होगा। माइनस वन और वन के बीच में कभी भी y का वैल्यू हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना, वो तो वो तो साइन एक्स वाला ग्राफ है। ब्लू वाला ग्राफ जो है वो या तो वन से बड़ा है या माइनस वन से छोटा है। तो बेसिकली आपका रेंज क्या आएगा, रेंज ये आएगा माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन, माइनस वन से छोटा या फिर वन से बड़ा, ठीक है। इसका भी रेंज वही है, इसका भी जो रेंज है वो वही है, माइनस इन्फिनिटी से minus one union one to infinity, ठीक है ना, सही लिखा ना यहाँ पे भी, यस। और इसका डोमेन ये कौन सा, सीक एक्स, तो सीक एक्स का डोमेन, सीक एक्स होता है वन बाई कॉस एक्स, तो कॉस एक्स कहां पे जीरो होता है, कॉस एक्स जीरो होता है two n plus one pi by two पे, है ना, odd multiple of pi by two, मतलब बेसिकली यहाँ पे देख लो आप पाई बाई टू पे थ्री पाई बाई टू, यहाँ पे माइनस पाई बाई टू, ये सारे पॉइंट्स पे सीक एक्स डिफाइंड नहीं होगा। तो सब कुछ क्लियर है क्या एकदम, यस और नो? आगे बढ़े, नेक्स्ट, नेक्स्ट की स्पेलिंग एक तो फिक्स कर लो, सब लोग अलग अलग स्पेलिंग लिखते रहते हैं, <laughs> ठीक है। तो N E K A S T ये रख लेते हैं सब लोग, एक मतलब सेम पेज पे रहना चाहिए ना, सब अलग अलग स्पेलिंग लिख रहे हैं, बताओ ऐसे थोड़ी चलेगा। N E K A S T, next, next का मतलब नेक्स्ट। ओके, हाँ ये वाला क्वेश्चन करते हैं। ग्राफिकल क्वेश्चंस कैसे आएंगे सर? तो ऐसे आएंगे और ये पक्का आएंगे, ठीक है, ये डेफिनेटली आएंगे। तो ये कर लोगे, कैसे करेंगे? तो देखो मतलब अगर आपको ऐसी कोई भी इक्वेशन गिवन है ना जिसमें trigonometry भी है और अलजेब्रा भी है, एक्स और टेन एक्स दोनों ही है इसमें, तो इसको सॉल्व नहीं कर सकते, बस इसको ग्राफ पे प्लॉट कर सकते और देख सकते हैं कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कितने हैं। अगर आपको ये कोई पूछेगा कि एक्स का वैल्यू बताओ तो हमें नहीं पता, बट हाँ ये पूछ सकता है कि नंबर ऑफ सॉल्यूशंस बताओ, कितनी वैल्यू आएगी एक्स की, ये पूछ सकता है। और नंबर ऑफ सॉल्यूशन मतलब number of point of intersection, कि कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएंगे वो देख लिया करो आप। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं आपको ग्राफिकली ही करना पड़ेगा, इसका कोई अलजेब्रिक मेथड नहीं है। ग्राफ बनाओ और देख लो कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कितने हैं, ठीक है। अब ग्राफ बनाने के लिए आप क्या करो ना, जो trigonometry वाला पार्ट है उसको आप एक तरफ ले लो, एलएचएस या आरएचएस कोई एक तरफ, और बाकी जितना भी कचरा है वो सब एक तरफ, ठीक है। तो यहां से अपने को दिख रहा है कि भाई टू टेन एक्स है, तो टू टेन एक्स का ग्राफ बन जाएगा, सिंपल है। टू जैसा टेन एक्स का होता है वैसा ही टू टेन एक्स का होता है, बस वाई एक्सिस में स्ट्रेच हो जाएगा बस। ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन आपको पता ही है। और यहां पे क्या हो जाएगा, ये pi by two minus x है ना, एक्स को इधर भेज दिया, एक्स को इधर भेज दो, इसका ग्राफ बना लो, इसका ग्राफ बना लो और पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देख लो। और इंटरवल भी अपने को गिवन है जीरो से टू पाई, तो आपको केवल जो ग्राफ बनाना है वो जीरो से टू पाई के बीच में ही बनाना है, इधर उधर का ग्राफ नहीं बनाना है। तो बताओ कि इसका ग्राफ क्या आएगा। सबसे पहले इसका ग्राफ बनाते हैं, y equal to two tan x, इसका ग्राफ कैसा आएगा बताना। देखो y equal to two tan x का जो ग्राफ होता है ना, वो आपको बनाना है जीरो से टू पाई में, तो ग्राफ वैसा ही आएगा जैसा टेन एक्स का होता है, बस थोड़ा थोड़ा क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा यहां से स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट तो माइनस पाई बाई टू से होता है ना, तो जीरो के बाद टेन एक्स का graph it will be something like this, okay. फिर यहाँ पे डॉटेड लाइन आएगी, ठीक है, यहाँ पे डॉटेड लाइन बना लेते हैं और यहाँ पे भी डॉटेड लाइन बना लेते हैं। I hope कि सबको टेन एक्स का ग्राफ याद है, increasing function, okay, increasing function है तो ऐसा आएगा। This is the graph of tan x, okay. ये ये टू पाई है, ये वाली जो वैल्यू है ये पाई, ये सही है। बेसिकली टेन एक्स, ये टू टेन एक्स का ग्राफ वैसा ही होगा जैसा टेन एक्स का होता है, बस वैल्यू बढ़ जाएगी। बेसिकली आपका जो टेन एक्स का ग्राफ होगा ना वो ऐसा होगा, थोड़ा नीचे होगा, बस इतना ही डिफरेंस होगा। अब सिंस यहां पे आपने टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो थोड़ा ऊपर शिफ्ट हो गया, बस बस ग्राफ आपका वैसा ही होगा, ठीक है ना। मतलब पहले अगर मान लो कि पाई बाई फोर पे वैल्यू कितनी आ रही थी, वन आ रही थी, तो अब पाई बाई फोर पे वैल्यू टू आएगी। यहाँ पे कहीं पे पाई बाई फोर होगा ना, पाई बाई फोर पे पहले यहाँ पे वैल्यू आ रही थी वन, अब टू आएगी, थोड़ा ऊपर शिफ्ट हो जाएगा बस, है ना। तो ये जो रेड वाला है that is the graph of two tan x. और इसका ग्राफ बनाओ, इसका ग्राफ क्या आएगा, y equal to y equal to pi by two minus x. इसका graph will be a straight line ना, ये तो स्ट्रेट लाइन है, इसको आप रीअरेंज भी कर सकते हो। ये लिखा हुआ है x plus y equal to pi by two, तो अगर मैं x का वैल्यू जीरो पुट करूंगा तो y का value pi by two, x का वैल्यू जब जीरो तो y का वैल्यू पाई बाई टू, और जब y का वैल्यू पाई बाई x का वैल्यू जीरो तो y का value pi by two, y का वैल्यू जीरो तो x का वैल्यू पाई बाई टू, है ना। तो x का वैल्यू जब पाई बाई टू है तो भी y का वैल्यू जीरो, मतलब ये दोनों पॉइंट है। तो एक स्ट्रेट लाइन बना लो बस, एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे तो वो स्ट्रेट लाइन ऐसी आएगी, देखो, है ना, this will be the straight line. तो कितने पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन गिनो फटाफट, जीरो से टू पाई में ही आपको ग्राफ बनाना था, तो what is the answer, अब दिख गया होगा, ठीक है। क्या आंसर आएगा, एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहाँ पे है, एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहाँ पे है और एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन यहाँ पे है, तो थ्री is the answer. ये कितने लोगों को चमक गया, एक स्ट्रेट लाइन है और एक टू टेन एक्स है, तो टेन एक्स का ग्राफ बना लो, टू टेन एक्स वैसा ही होता है, बस थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, दैट्स इट. मतलब जब भी आप टू से मल्टीप्लाई करते हो तो वाई एक्सिस में स्ट्रेच करना होता है ग्राफ को। अरे आपने ये भी तो पढ़ा होगा ना कि साइन एक्स का ग्राफ अगर ऐसा है, साइन एक्स का ग्राफ क्या होता है, ये ग्राफ होता है साइन एक्स का, ये वाली जो वैल्यू है माइनस वन है, ये वाली वैल्यू वन है। अगर मैं आपको बोलूंगा कि टू साइन एक्स का ग्राफ बनाओ तो टू साइन एक्स का मैक्सिमम वैल्यू टू जाएगा ना, और मिनिमम वैल्यू माइनस टू जाएगा, तो उसका ग्राफ बस स्ट्रेच हो जाएगा, उसका ग्राफ ऐसा आएगा थोड़ा सा, ये टू तक जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा, ये ये आपका टू होगा, ठीक है, और ये आपका माइनस टू होगा। अरे चमक गया ना, बस ये स्ट्रेच हो जाता है क्योंकि अब इसका मैक्सिमम वैल्यू टू होगा और मिनिमम वैल्यू माइनस टू होगा। तो जब भी आप टू से मल्टीप्लाई करते हो तो स्ट्रेच होता है ग्राफ।
और आता वैसा ही है, साइन एक्स जैसा ही दिखेगा। अगर मैं ये बनाऊंगा ही नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कौन सा ग्राफ है, ठीक है। इसको हटा दो, वैसे ही आएगा जैसा साइन एक्स का होता है, तो टेन एक्स का भी वही है, ठीक है ना, चमक गया होगा। चलो और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कंपाउंड एंगल्स के बारे में। कुछ कुछ फॉर्मूलाज भी है, ठीक है, तो कुछ कुछ फॉर्मूलाज आपको याद करने पड़ेंगे, जैसे sine of A plus B, ये सब याद है क्या? कितने लोग रिवाइज करके आए formulas? Sine of A plus B, sine A cos B plus cos A sine B, सबको पता ही है। माइनस होगा तो बीच में माइनस आ जाएगा। कॉस में उल्टा होता है, कॉस में उल्टा होता है, यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे प्लस है, उल्टा होता है। Cos of A plus B तो cos A cos B minus sine A sine B, और उसमें प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो ये चिंदी फॉर्मूलाज, फिर उसी को डिवाइड कर दोगे, साइन और कॉस को डिवाइड कर दोगे तो टेन आ जाएगा। तो अगेन हम डेरिवेशन में नहीं पढ़ रहे, फॉर्मूला आपको मेरे ख्याल से याद ही होगा, है ना। तो टेन वाले फॉर्मूलाज, कॉट वाले फॉर्मूलाज, और अगर मैं एक एंगल पाई बाई फोर कर दूं तो ये आ जाएगा, ठीक है, tan pi by four plus A. तो ये सारे फॉर्मूलाज मेरे ख्याल से सबको क्लियर है क्या? यस, इसमें कुछ ज्यादा है ना इंटरेस्टिंग है नहीं, सिंपल फॉर्मूलाज आपको मेरे ख्याल से याद ही होंगे। ये टेन वाला, कॉट वाला, ये तो बचपन से हम पढ़ रहे हैं, टेंथ स्टैंडर्ड में भी आपने पढ़ा होगा शायद, है ना, नहीं तो इलेवेंथ में तो पढ़ा ही होगा। चलो और आगे बढ़ते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये काफी लोगों को नहीं पता होता है। इसको याद करने का हमने एक ट्रिक भी बनाया था कि ए ए प्लस बी, देखो यहाँ पे A plus B A minus B, तो A square minus B square, वैसे हमने याद कर लिया था, है ना। इधर ए प्लस बी, इधर ए माइनस बी, तो A square minus B square. बस ये दूसरे वाले में थोड़ा सा ध्यान रखना, cos A plus B cos A minus B, तो cos square A minus sine square B. Sine तो पापी इंसान है ना, वो उधर बैठ गया तो बैठ गया, हिलेगा नहीं, ठीक है। वो साइन स्क्वायर बी, नीचे भी साइन स्क्वायर बी, ठीक है, साइन स्क्वायर बी सेम रहेगा, बस यहाँ पे cos square A minus sine square B आएगा। तो ये दोनों मतलब इसके आगे थोड़ा थोड़ा स्टार बना लो, इसके ऊपर काफी सारे क्वेश्चन ऑलरेडी आ भी चुके हैं, ठीक है। और ये फालतू formula tan of A plus B plus C का, इसके ऊपर ज्यादा क्वेश्चन नहीं है वैसे, ठीक है, बट फिर भी आपको याद तो होगा ही। इसको हमने ऐसे ही याद किया था कि S one minus S three upon one minus S two, ये याद आया। एस वन का मतलब एक एक करके आपको ऐड करना है, टेन ए अकेला प्लस टेन बी अकेला, टेन सी अकेला, तो एक एक करके ऐड किया। एस थ्री का मतलब तीनों एक साथ, और एस टू का मतलब दो दो करके, तो टेन ए टेन बी इस तरह से है ना, दो दो करके हम बेसिकली इसमें ऐड करते हैं। और आगे बढ़ते हैं, ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूलाज। ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूलाज वहीं से आते हैं जहां से ये फॉर्मूलाज होते हैं। दो को ऐड कर दोगे, जैसे ये फर्स्ट इक्वेशन सेकंड इक्वेशन को ऐड कर दो, तो ऐड कर दोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा ना, और ये कैंसिल हो जाएगा तो ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला बन जाएगा। तो उसका डेरिवेशन वैसे है, बट अगेन उसमें पढ़ेंगे नहीं। Two sine A cos B है ना, ये इसको याद करने से बेटर है आप इसको याद कर लो, ये ज्यादा बेटर है। Sine C plus sine D, ये भी वही है, ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मूला ही है, बस उसका दूसरा वर्जन है। फाइन, तो ये आप याद कर लो। इसको हमने ऐसे ही याद किया था कि साइन प्लस साइन, देखो आप सिंपल ये सब भूल जाओ, इसके आगे मैं आ जाता हूँ, ठीक है। तो आप क्या करो, सिंपल ऐसे याद करो, साइन प्लस साइन तो टू साइन कॉस।
साइन माइनस साइन तो two cos sine, cos plus cos तो टू कॉस कॉस, और कॉस माइनस कॉस तो माइनस टू साइन साइन। अरे याद हुआ कि नहीं, तो याद करना पड़ेगा, ठीक है। साइन कॉस कॉस साइन, फिर कॉस कॉस और minus two sine sine, sine cos cos sine, cos cos minus two sine sine, और बाकी सब सेम ही है, c plus d by two और c minus d by two, that will be same. बस यहाँ पे माइनस तुम बाहर ही निकाल लिया करो ताकि ये तो सेम रहे, ठीक है। कुछ लोग क्या करते हैं, इसको डी माइनस सी कर देते हैं, उतना क्यों दिमाग लगा रहे हो, माइनस बाहर निकाल लो ना चुपचाप, <laughs> ठीक है। तो बस आपका ये स्टैंडर्डाइज हो जाएगा, स्टैंडर्डाइज हो जाएगा तो याद करना ईजी है, फाइन। तो ये सब फॉर्मूलाज तो याद ही होंगे। वैल्यूज याद है क्या? अगर 15 डिग्री का वैल्यू इन केस अगर आप भूल जाते हो तो एग्जाम में हमेशा आप क्या कर सकते हो, 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री याद कर लो। और 75 का वैल्यू अगर आप भूल जाते हो तो 45 डिग्री प्लस 30 डिग्री कर सकते हो आप। जैसे फॉर एग्जांपल साइन 15 का वैल्यू निकालना है, साइन 15 को आप लिख सकते हो साइन 45 माइनस साइन 30, तब 45 माइनस 30, फिर फॉर्मूला लग जाएगा साइन ए कॉस बी, कर लोगे ना, sine A cos B minus cos A sine B, okay. तो कॉस ए और साइन बी, और यहां से आपका वैल्यू आ जाएगा, तो कितना आएगा, ये आपका आ जाएगा root three minus one by two root two. तो ये वैल्यू होता है साइन 15 का वैल्यू ये होता है। और इसको आप रैशनलाइज भी कर सकते हो, है ना। इसका एक डिफरेंट वर्जन ये भी होता है कि आप रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये रैशनलाइज हो जाएगा, तो थोड़ा और सुंदर वैल्यू आएगा। और वो सुंदर वैल्यू कितना आएगा, root six minus root two divided by four. तो ये भी एक वैल्यू है, ठीक है। बट अल्टीमेटली हमने याद ऐसे किया था कि साइन है तो पापी इंसान है। साइन का मतलब क्या होता है, साइन का मतलब होता है सिन, सिन का मतलब होता है पाप, और सिंस ये पापी इंसान है तो नेगेटिव इंसान है, नेगेटिव इंसान है तो इसके फॉर्मूला में नेगेटिव नेगेटिव आता है। और कॉस 15 का वैल्यू होता है root three plus one. Cos 15 का वैल्यू क्या आएगा, वो आएगा root three plus one upon two root. अरे चमका, तो पापी इंसान है, साइन 15 साइन है, पापी इंसान है तो नेगेटिव आएगा, root three minus one upon two root two, और यहां पे प्लस आएगा। याद हो गया साइन 15 और कॉस 15। जो साइन 15 होगा वही कॉस 75 होगा, क्योंकि sine theta is cos 90 minus theta. तो साइन 15 अगर याद हो गया तो कॉस 75 भी याद हो गया ऑटोमेटिकली, और अगर कॉस 15 याद हो गया तो साइन 75 भी याद हो गया। तो वो याद करना ही नहीं है आप तो 15 वाले याद करो बस। आपको दो ही चीजें याद रखनी है, एक साइन 15 और कॉस 15, बस। इसके अलावा और कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। ये है root three minus one upon two root two और कॉस 15, ये अपने शॉर्ट नोट्स में लिख लो, अगर किसी को याद नहीं है तो अपने शॉर्ट नोट्स में इसको फटाफट लिख लो, फिर आगे बढ़ता है, ठीक है। साइन 15, साइन इज पापी इंसान, नेगेटिव आएगा, कॉस अच्छा इंसान पॉजिटिव आएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ट्राई करो फटाफट।
ओके, jee main का ही क्वेश्चन है, ये कैसे करेंगे? अच्छा देखो, इस तरह के क्वेश्चन जब भी आते हैं ना, इस तरह का क्वेश्चन अगेन आएगा और इसमें बेसिकली वो आपको कंफ्यूज करेंगे दो ऑप्शन में कि भाई पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, है ना, पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा। तो इसमें पहले ही आप मतलब एकदम वो कौन बनेगा करोड़पति का होता है ना, फिफ्टी फिफ्टी, वह इसमें फिफ्टी फिफ्टी कर सकते हो। तो पहले आप साइन देख लिया करो अलग से, है ना, कि भाई आंसर आपका प्लस आएगा कि माइनस आएगा, और वो आपको यहां से पता चलेगा। देखो आपको क्लियर कट क्वेश्चन में बोला है कि जो अल्फा माइनस बीटा है वो थ्री पाई और पाई के बीच में है, और क्वेश्चन में आपसे पूछा है alpha minus beta divided by two का वैल्यू, तो डिवाइड बाई टू कर दो इसको, तो डिवाइड बाई टू कर देंगे तो ये जो एंगल है ये कौन से क्वाड्रेंट में आ गया, alpha minus beta by two, वो पाई बाई टू से बड़ा है और थ्री पाई बाई टू से छोटा है, मतलब कौन सा क्वाड्रेंट, पाई बाई टू से बड़ा और थ्री पाई बाई टू से छोटा, मतलब either it will be second quadrant और थर्ड क्वाड्रेंट, है ना। ये alpha minus beta by two जो है वो या तो सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा या थर्ड क्वाड्रेंट में होगा। अगर सेकेंड या थर्ड किसी में भी है तो कॉस क्या होता है दोनों में, है ना, कॉस तो दोनों में ही नेगेटिव होता है ना। अगर आप कास्ट रूल लगाओगे तो सी ए एस टी, यहां पे भी नेगेटिव होता है, यहां पे भी नेगेटिव होता है, तो अल्टीमेटली आपका आंसर क्या आना चाहिए, नेगेटिव ही आना चाहिए, है ना। तो जो भी पॉजिटिव वाले ऑप्शन है वो बेकार है, उनको पहले ही हटा दो आप। अब बस आपको मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है। फिफ्टी फिफ्टी हो गया, फिफ्टी फिफ्टी के बाद मैग्नीट्यूड निकाल लो बस कुछ भी करके। अब मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, तो मैं ये समझ में आया ना, ये आपको गिवन होगा हमेशा। तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे और स्पेशली मतलब दो ऑप्शन में आपको कंफ्यूज किया जाएगा। तो इस तरह के क्वेश्चन में मैग्नीट्यूड अलग निकाल लिया करो और साइन अलग निकाल लिया करो। तो साइन आप पहले ही निकाल लिया करो ताकि फिफ्टी फिफ्टी हो जाए। उसके बाद आप यहाँ पे बेसिक फॉर्मुलाज लगा सकते हो। एक इक्वेशन ये गिवन है अपने को और एक इक्वेशन ये गिवन है अपने को, है ना। तो यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा, साइन प्लस साइन, तो वो हो जाएगा टू साइन कॉस, ठीक है, टू साइन कॉस। यहाँ पे आ जाएगा alpha plus beta divided by two, यहाँ पे आ जाएगा alpha minus beta divided by two, इसका वैल्यू है minus twenty one upon sixty five. और इसमें फॉर्मूला लगेगा कॉस प्लस कॉस है तो two cos cos, okay, cos plus cos, तो टू कॉस कॉस ये आ जाएगा, इसका वैल्यू है minus twenty seven upon sixty five. अब दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दो, अगर दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे है ना तो तो सब कुछ ही कैंसिल हो जाएगा ऑलमोस्ट। क्या क्या कैंसिल होगा बताना, बचेगा क्या? ये टू से टू कैंसिल, ये साइन नहीं, ये कॉस और cos cancel, sixty five sixty five cancel, minus minus भी कैंसिल, तो डायरेक्टली यहां से sine upon cos tan of alpha plus beta by two आएगा, ठीक है, alpha plus beta by two, और इसका वैल्यू कितना आएगा, माइनस माइनस भी कैंसिल है तो twenty one upon twenty seven आएगा। तो that means three से कैंसिल कर लो, सेवन बाई नाइन आ रहा है इसका वैल्यू, यस और नो, इसका वैल्यू तो आ गया। और अगर tan of alpha plus beta by two का वैल्यू आ गया तो ट्राइंगल बना लो, और ट्राइंगल बना के इसका वैल्यू निकाल लो sine of alpha plus beta by two का, है ना। तो tan ऑफ ये वाला वैल्यू मान लो ये alpha plus beta by two है ये एंगल, तो उसका tan है सेवन बाई नाइन ऑपोजिट और एडजेसेंट, तो ये कितना आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा under root of forty nine plus eighty one, तो ये बन गया basically under root of one thirty, ठीक है। अंडर रूट ऑफ वन थर्टी, तो वन थर्टी वाला तो एक ही ऑप्शन है वैसे तो, तो वैसे तो आपको आंसर चमक ही गया कि भाई यही आना चाहिए, बट फिर भी इसको फाइनल कर लेते हैं, ठीक है। तो ये वन थर्टी आ गया, तो basically sine of alpha plus beta by two बता दो आप कितना आएगा, sine of alpha plus beta by two का वैल्यू बताओ, तो ये होगा ऑपोजिट है ना डिवाइडेड बाय हाइपोटेनियस, तो अंडर रूट ऑफ वन थर्टी ये, और ये वैल्यू आप यहां पे सब्सटीट्यूट कर दो, ठीक है, तो इसका वैल्यू आ जाएगा ना cos of alpha minus beta by two, और वही तो निकालना है, तो बस सब्सटीट्यूट कर दो two into seven upon under root of one thirty, ठीक है, इसका वैल्यू पुट कर दिया, और यहाँ पे है कॉस ऑफ, तो ये कितने लोगों को चमक गया, ऑप्शन डी आ गया, अरे दिखा कि नहीं, minus twenty one upon sixty five, तो बस ये कैंसिल हो जाएगा सेवन और यहाँ पे थ्री टाइम्स, तो बेसिकली यहाँ से निकाल लो cos of alpha minus beta by two, ये आपका आ जाएगा minus three under root of one thirty, और नीचे है sixty five into two, sixty five into two is one thirty, मतलब बेसिकली ये आपका कैंसिल हो जाएगा, minus three upon root of one thirty आ गया, ठीक है। बट प्लस माइनस आपको अलग से ही देखना है हमेशा, फाइन। तो फाइनल आंसर आपका ऑप्शन डी आ गया, है ना। वैसे तो यहीं से आपको दिख गया था कि भाई रूट ऑफ वन थर्टी वाला कोई ना कोई टर्म तो आ ही रहा है, तो ज़्यादा चांसेस उसी के थे, बट फिर भी हमने कंफर्म कर लिया। तो कर लोगे इस तरह के क्वेश्चन? अगर कर लोगे तो फिर करो, कर लोगे नहीं अभी करो। एक और क्वेश्चन है जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर है, इसको ट्राई करो और आंसर बताने की कोशिश करो। लेट मी सी कि सबसे पहले कौन आंसर देता है, ठीक है, फटाफट लेट्स डू इट फास्ट. ये क्वेश्चन है jee main 2019 का, ऑलमोस्ट सिमिलर है, ऑप्शंस भी चिंदी है क्योंकि सारे अलग अलग ऑप्शंस है, बहुत क्लोज ऑप्शन भी नहीं है, ठीक है। तो एक बार ट्राई करो, कॉस का वैल्यू गिवन है, साइन का वैल्यू गिवन है, tan टू अल्फा निकालना है। इसमें एक आपको चालाकी यूज करनी पड़ेगी, है ना, दिस इज हैशटैग चालाकी वाला क्वेश्चन, और ये चालाकी आप ध्यान रखना क्योंकि एग्जाम में आ सकती है, ठीक है। तो चालाकी क्या है, देखो चालाकी ये है कि ये जो tan टू अल्फा है ना, आपको पूछा क्या है, पूछा तो ये tan टू अल्फा, तो उसको आप ऐसे लिख दो, उसको आप लिख दो अल्फा प्लस अल्फा, ऐसा लिख सकते हैं भाई। tan टू अल्फा क्या होता है, अल्फा प्लस अल्फा, और इसमें अब आप क्या कर दो, प्लस बीटा कर दो और माइनस बीटा कर दो। इससे फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि बस हो गया फायदा। अब ये a प्लस बी का फॉर्मूला लग जाएगा ना, tan of a plus b, तो tan of a plus b लगाओगे तो tan of alpha plus beta plus tan of alpha minus beta. अरे तो चालाकी समझ में आई? अगर आपको चालाकी समझ में आ गई तो क्वेश्चन खत्म हो गया, ठीक है, क्वेश्चन इज ऑलमोस्ट डन।
तो बस ये चालाकी लगानी थी। अगर ये चालाकी लगा दी तो आपको देखो साइन ये cos of alpha plus beta already given है, तो ट्राइंगल बना के tan of alpha plus beta निकाल दो। कॉस का वैल्यू गिवन है, टेन का वैल्यू निकालो, साइन का वैल्यू गिवन है, टेन का वैल्यू निकालो। तो दो ट्राइंगल बना लो अलग अलग, ठीक है, दो ट्राइंगल बना लो। ये वाला जो एंगल है ये है अल्फा प्लस बीटा और ये एंगल है अल्फा माइनस बीटा। इसमें कॉस का वैल्यू गिवन है तो ये थ्री, ये फाइव, तो ये फोर होगा, ठीक है। और सिमिलरली इसमें साइन का वैल्यू गिवन है तो साइन का वैल्यू होता है ऑपोजिट बाय हाइपोटेन्यूज, तो ये ट्वेल्व आ जाएगा, है ना, पाइथागोरियन ट्रिपलेट पांच बारह तेरह। तो इसका वैल्यू कितना आ गया, ये tan का वैल्यू होता है ऑपोजिट डिवाइडेड बाय एडजेसेंट, ये फोर बाई थ्री, ठीक है ना, ये थ्री है, ये फाइव है, फाइन, चमक रहा होगा, फोर थ्री और फाइव, और इधर प्लस इसका वैल्यू है फाइव बाई ट्वेल्व और नीचे आ जाएगा one minus four by three into five by twelve. अरे तो ये चालाकी कितने लोगों को चमक गई? अगर आपको चालाकी चमक गई तो फिर बस आंसर आ गया। ये कितना हो जाएगा, forty eight plus fifteen, forty eight plus fifteen और नीचे आपका आ जाएगा थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी। तो ये कौन सा ऑप्शन आ रहा है, sixty three by sixty three by sixteen, yes और नो, ऑप्शन बी आ जाएगा, ठीक है, बी फॉर बॉम्बे। ये चमका कि नहीं? यस, ये कितने लोगों को चमक गया? ये चालाकी ध्यान रखना और ये अपने शॉर्ट नोट्स में अगेन डाल देना, क्वेश्चन आने के चांसेस है, ये चमक जाना चाहिए एग्जाम में, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है, मतलब इसके ऊपर मेरे ख्याल से उनको क्वेश्चन, ये jee main का ही है, this is also PYQ, but ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें trigonometry को बहुत ही बेहतरीन तरीके से एपी के साथ मिक्स किया हुआ है, ठीक है। इसमें बेसिकली आपको डिफरेंस ऑफ टू टर्म्स बना के बारिश भी करवानी पड़ेगी। तो एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं। ये जो A one A two A three A N है वो सब एपी में है, कॉमन डिफरेंस इसका डी है, तो सम ऑफ सीरीज निकालना है। ये जो सीरीज है इसका समेशन आपको फाइंड आउट करना है। तो पहले एक काम करते हैं, पूरी जो सीरीज है उसको साइन कॉस में कन्वर्ट करते हैं। तो अगर मैं साइन कॉस में कन्वर्ट करूं, है ना, पूरी सीरीज को साइन कॉस में कन्वर्ट करें तो sine D, okay, this D is the common difference, और इसको आप लिख सकते हो one upon cos A one cos A two, ठीक है, कॉस में कन्वर्ट कर लो, ये हो जाएगा one upon cos A two cos A three, ऐसे लिख दो। और लास्ट टर्म क्या है, dot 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 dot, last वाला जो टर्म है वो आ जाएगा cos A N minus one और कॉस ए एन, ये आ जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली ये आपका सीरीज बन गया। अब ये जो साइन डी है ना उसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, ये साइन डी को अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो यहां पे आ जाएगा ना। ये साइन डी को अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई करूं तो साइन डी है ना, यहां पे भी साइन डी, बट डी को आप डी मत लिखो, ये डी क्या है, डी तो कॉमन डिफरेंस है। तो सिंस ये कॉमन डिफरेंस है तो यहां पे मैं कॉमन डिफरेंस को लिख दूंगा A two minus A one, इन दोनों का डिफरेंस। बेसिकली कॉमन डिफरेंस क्या होता है, difference of any two consecutive terms. तो यहां पे मैंने डी को A two minus A one लिख दिया। सिमिलरली यहां पे हम डी को लिख देंगे A three minus A two, क्योंकि नीचे ए थ्री और ए टू है।
इधर ए वन और ए टू है तो A two minus A one लिख दिया, इधर ये लिख दिया, लास्ट में क्या लिख देंगे, लास्ट में हम लिख देंगे A N minus A N minus one, ये लिख देंगे। तो अब बेसिकली इससे फायदा क्या है, इससे फायदा ये है कि यहाँ पे आपके difference of two terms create हो जाएगा। इसको आप सॉल्व करो अलग से, ये जो पहला वाला टर्म है ना इसको मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ अलग से। तो ये, ये क्या बन जाएगा, अब देखो यहाँ पे देख लेते हैं, sine of A two minus A one upon नीचे क्या है cos A one cos A two. यहाँ पे आप फॉर्मूला लगाओ, यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे तो साइन ए कॉस बी, ठीक है, sine A cos B minus cos A और साइन बी, ये आएगा। और नीचे क्या है देखो, नीचे हमारे पास है cos A one cos A two, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये कितना बन जाएगा, ये कॉस तो कैंसिल हो जाएगा, tan ए टू आ गया, tan A two minus tan A one, ये आ गया tan of A two minus tan of A one, ये आ गया ना। तो जो आपका पहला टर्म है वो ये आ गया tan A two minus tan of A one. Similarly अगला टर्म क्या आएगा फिर, पहला टर्म तो ये आ गया, तो हमेशा आप देख रहे हो ना बड़ा माइनस छोटा आएगा, तो यहां पे भी बड़ा माइनस छोटा आएगा, tan of A three minus tan of A two आएगा। तो इस तरह से आता जाएगा। लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में आपके पास आ जाएगा tan of ए एन, बड़ा माइनस छोटा, ठीक है, बड़ा माइनस छोटा, तो ये आ गया बस। अब इन सबको ऐड कर दो, तो अगर आप इन सबको ऐड करोगे, इसको वर्टिकली लिख के देखो तो थोड़ा और फील आएगी, बारिश वाली फील आएगी ना। तो आपका जो पहला टर्म है वो बेसिकली है tan of A two minus tan of A one, ठीक है। दूसरा वाला जो टर्म है that is tan of A three minus tan of A two, और लास्ट वाला टर्म क्या है, लास्ट वाला अब चमक गया होगा, कितने लोगों को आंखों में चमक आ गई, अरे आंखों में चमक आई कि नहीं, बारिश बारिश करवा दो, फ्रूट निंजा, ये कैंसल कैंसल कैंसल, ये सब कैंसल, तो बचेगा क्या, बचेगा tan of A N minus tan of A one. अरे चमका, तो final answer is option D, ठीक है, option D is the final answer for this question. तो कर लोगे इस तरह के क्वेश्चन, आपको थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगा के difference of two terms create करना पड़ेगा, उसके लिए डी को अलग अलग जगह अलग अलग लिखना पड़ेगा। तो ये काफी बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ये मतलब इस तरह का क्वेश्चन आ गया तो मजा आ जाएगा, क्योंकि सब लोग तो नहीं कर पाएंगे, एनवीएन से वो कर लेंगे है ना, और मजा आएगा, उसी में तो मजा है, फाइन। <laughs> एनवीएंस कर लेंगे, बाकी लोग नहीं कर पाएंगे, उसी में मजा है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये वाले फॉर्मूलाज एक बार देख लो, साइन है, साइन सिक्सटी माइनस है, साइन सिक्सटी प्लस है, सिक्सटी डिग्रीज है वो, रेडियन में नहीं है, ठीक है, डिग्री में होना चाहिए। तो ये अगर है तो one by four sine three है, सिंपल। इसका डेरिवेशन भी हमने किया था बट अभी हम नहीं करेंगे, सिंपल ही है, आप फॉर्मूला ही याद करो। उसमें भी, इसमें भी वन बाई फोर आएगा, इसमें भी वन बाई फोर आएगा, बट जब दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करोगे ना तो one by four one by four cancel हो जाएगा, ये साइन बाई कॉस टेन, इसीलिए थर्ड वाले फॉर्मूला में वन बाई फोर नहीं आता है। क्यों नहीं आता है? क्योंकि उसका डेरिवेशन ही दोनों को डिवाइड करके, दोनों को डिवाइड करोगे तो one by four one by four cancel हो जाएगा। यहाँ पे sine by cos tan, sine by cos tan और साइन बाई कॉस टेन, तो थर्ड वाला फ्री में आएगा। ऊपर वाले दो है, एक साइन में एक कॉस में, दोनों को डिवाइड कर दोगे तो टेन वाला भी आ जाएगा, ठीक है। तो ये सिंपल है, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आ चुके हैं, jee main 2019 का क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो, बहुत पुरानी बात भी नहीं है, दो तीन साल पुराना, ठीक है। ये कैसे करेंगे, तो यहाँ पे साइन थर्टी का वैल्यू तो वन बाई टू है ही, उसको तो अलग निकाल लो भाई, साइन थर्टी तो वन बाई टू होता है ना, वो तो आपको पता ही है। यहाँ पे लिखा हुआ है sine of ten degree, sine of ten degree, इसको आप लिख सकते हो sine of sixty minus ten, और इसको लिख सकते हैं साइन ऑफ सिक्सटी प्लस टेन। अरे चमका कि नहीं, तो बस ये हो गया। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा वन बाई टू, और फॉर्मूला होता है one by four sine three A, okay sine three A, तो थ्री इंटू this, तो साइन थर्टी आ जाएगा ना, थ्री इंटू टेन, चमका। तो ultimately what is the answer, ultimately one by two, one by two, one by four, और ये वन बाई टू फिर से वन बाई सिक्सटीन आ जाएगा, वन बाई सिक्सटीन मतलब ऑप्शन ए। कर लोगे चिंदी क्वेश्चन ये तो फाइन, इस तरह के क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं मल्टीपल और सब मल्टीपल एंगल के बारे में, ठीक है। मल्टीपल्स मतलब जैसे टू ए थ्री ए है ना, तो ये सारी चीजें हम, तो इसमें कौन कौन से फॉर्मूलाज होते हैं। साइन टू ए का फॉर्मूला बताओ, चलो ये सबको याद है क्या? साइन टू ए का formula is two sine A cos A, एक फॉर्मूला तो ये होता है। सिमिलरली कॉस टू ए के तीन फॉर्मूलाज होते हैं, है ना। कॉस टू ए के तीन फॉर्मूला कौन कौन से, मतलब अलग अलग वर्जन है बस। तो एक तो आप ये कर सकते हो cos square A minus sine square A, ठीक है। और ये सारे फॉर्मूलाज आते कैसे, वो जो sine of A plus B वाला फॉर्मूला था ना, उसमें बी की जगह ए डाल देना, मतलब ए प्लस ए, ये इसको आप लिख दो sine of A plus A, तो sine A cos A plus cos A sine A, तो two sine A cos A, चमक गया ना। सिमिलरली ये भी, और इसी का ऑल्टरनेट वर्जन होता है two cos square A minus one, और एक आ जाएगा one minus two sine square A, ठीक है ना। तो ये तीन फॉर्मूला है कॉस टू ए के। और अच्छा इसमें एक और फॉर्मूला होता है, आपको याद है क्या, टेन के टर्म्स में एक और होता है, जैसे साइन टू ए का एक और formula in terms of tan A, वो सबको याद है क्या? वो ये होता है टू टेन ए, ये भी कभी कभी आ, काम में आ जाता है, one plus tan square A, अरे याद आया। और सिमिलरली इसका क्या होता है, इसका होता है one minus tan square A upon one plus tan square A, ये याद आया कि नहीं? तो ये भी एक अच्छा इंटरेस्टिंग फॉर्मूला है। अच्छा एक और चीज, ये वाला जो फॉर्मूला है ना, यहाँ पे कॉस टू ए लिख दो और यहाँ पे भी कॉस टू ए लिख दो, तो ये वाला जो फॉर्मूला है इसको आप रीअरेंज भी कर सकते हो। अगर इसको रीअरेंज करेंगे तो एक और फॉर्मूला आ जाएगा, वो कॉस स्क्वायर ए का। तो कॉस स्क्वायर ए का वैल्यू निकालो यहां से, अगर आप यहां से कॉस स्क्वायर ए का वैल्यू निकाल दोगे तो ये इधर आएगा प्लस वन हो जाएगा ना, तो वो आएगा one plus cos two A divided by two. तो ये भी एक फॉर्मूला है, इसको भी आप यूज कर सकते हो। अगेन बेहतरीन सा फॉर्मूला। और ये जो नीचे वाला है उसको भी अगर आप रीअरेंज करोगे तो एक और फॉर्मूला आ जाएगा which again you to remember, ठीक है। यहां से आप साइन स्क्वायर ए का वैल्यू निकाल सकते हो। तो साइन स्क्वायर ए का वैल्यू निकालो, इसको मैं लिख सकता हूं one minus cos two A divided by two. Again मतलब याद कैसे करेंगे सर, तो साइन है ना पापी इंसान तो नेगेटिव आएगा, और ये पापी इंसान नहीं है तो पॉजिटिव आएगा। याद हो गया, हमने याद भी ऐसे ही किया था कि भाई साइन स्क्वायर ए में माइनस आता है क्योंकि पापी इंसान है, और वो अच्छा इंसान है तो पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो याद ऐसे कर लो, इसी का ऑल्टरनेट वर्जन ये है या फिर इसका ऑल्टरनेट वर्जन ये है, ठीक है। तो कैसे भी आप इसको बेसिकली याद करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा उसके बाद क्या है, tan टू ए। तो tan टू ए तो मेरे ख्याल से सबको पता ही होगा। अगेन आप tan of A plus A लिख सकते हो, तो ए प्लस ए करेंगे तो क्या आ जाएगा, two tan A, okay, tan A plus tan A, और नीचे आ जाएगा one minus tan A tan B. तो tan ए टेन बी तो दोनों सेम ही है, तो वन माइनस, इसमें बस ये ध्यान रखना यहाँ पे प्लस होता है और यहाँ पे माइनस होता है, ये tan टू ए और ये sine two A, sine two A में प्लस आता है, ओके, और tan टू ए में माइनस आता है, तो बस इतना ही डिफरेंस है। Fine, two tan A upon one minus tan square. Sine three A कैसे याद किया था, अगेन पापी इंसान, अरे सारे फॉर्मूला आप एक ही कॉन्सेप्ट पे याद कर सकते हो। ये कैसा इंसान है, पापी इंसान है, पापी इंसान तो नेगेटिव होना चाहिए। नेगेटिव कब आएगा, नेगेटिव तो तभी आता है ना जब आप किसी छोटे नंबर में से कोई बड़ा नंबर माइनस करते हो, ठीक है। छोटे नंबर में से बड़ा नंबर माइनस करोगे तभी तो नेगेटिव आएगा। तो इसीलिए यहां पे पहले आपका आता है three sine A minus four sine cube A, ठीक है। यहां पे अगर आप कंपेयर करोगे तो देखो कोएफिशिएंट भी छोटा है, पावर भी छोटी है, छोटा माइनस बड़ा, तो देखो कोएफिशिएंट क्या है थ्री, इसका कोएफिशिएंट क्या है फोर, तो छोटा माइनस बड़ा, और पावर क्या है इसकी, पावर है वन और इसकी पावर है थ्री, तो पावर भी छोटी, छोटा माइनस बड़ा। आप बस सिंपल याद रखो, पापी इंसान है, पापी इंसान मतलब नेगेटिव इंसान, नेगेटिव तभी आएगा जब छोटा माइनस बड़ा, पावर भी छोटी कोएफिशिएंट भी छोटा। अरे चमक गया। सिमिलरली ये अच्छा इंसान है कॉस थ्री है, तो जो अच्छा इंसान है उसमें बड़ा माइनस छोटा आएगा, उल्टा आएगा मतलब, ठीक है, माइनस थ्री कॉस ए, तो ये आ गया। और फिर टेन थ्री है, तो टेन थ्री ए का क्या होता है, इसमें वही लगा लो आप S one minus S three upon one minus S two, यही वाला लगा सकते हो। तो basically three tan A, okay, minus tan cube A upon नीचे आ जाएगा one minus three tan square A, ठीक है। तो ये तीनों फॉर्मूलाज अगेन आप याद रख सकते हो, ठीक है, सिंपल ना, मतलब इसमें आगे बढ़े क्या, नेक्स्ट, यस और नो, यस।
अरे जिनको मतलब ट्रिक नहीं पता थी उनको थोड़ा अच्छा लग रहा होगा, बाकी हम तो ये ट्रिक बता रहे काफी सालों से। <laughs> ठीक है, यस। और आगे बढ़ते हैं, jee main 2020 का क्वेश्चन करते हैं। चलो ये ट्राई करो, काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें अपने को tan of alpha plus two beta निकालना है, तो जो निकालना होता है उसी पे फोकस करते हैं, है ना। एकदम अर्जुन की नजर होनी चाहिए, जहां पे पहुंचना है बस वहीं पे पहुंचना है। तो इसका फॉर्मूला होता है tan alpha plus tan two beta, और नीचे आ जाएगा वन माइनस टेन अल्फा, यही होता है फॉर्मूला। तो कुछ भी करके आप टेन अल्फा निकाल लो और टेन टू बीटा निकाल लो, अगर इन दोनों का वैल्यू आ गया तो ये आ जाएगा भाई, इसका फॉर्मूला लगा दिया हमने। और अब आपको टेन अल्फा और टेन टू बीटा निकालना है कुछ भी करके, अगर तो, तो बस यहाँ पे आप बेसिकली फॉर्मूला लगा दो। ये वाली जो इक्वेशन है यहाँ पे रूट टू साइन अल्फा और नीचे बेसिकली आपका है रूट में क्या आ जाएगा, ये प्लस है ना, प्लस मतलब अच्छा इंसान, अच्छा इंसान, तो इसका फॉर्मूला बनेगा two cos square alpha and this is equal to one by seven. तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो root two root two cancel, तो टेन अल्फा दिख गया। कितने लोगों को दिख गया? Root two root two cancel, sine alpha by cos alpha, tan alpha दिख गया। तो टेन अल्फा का तो वैल्यू आ गया वन बाई सेवन। अब कुछ लोग बोलेंगे सर मॉड क्यों नहीं लगाया, और जो भी ये क्वेश्चन पूछ रहा है ना वो काफी इंटेलिजेंट है, उसको ये क्वेश्चन पूछना चाहिए। अगर तुम्हारे दिमाग में ये क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो तुम इंटेलिजेंट नहीं हो भाई। मॉड लगाना चाहिए ना टेक्निकली, तो टेक्निकली तो मॉड लगाना चाहिए क्योंकि स्क्वायर भी है रूट भी है, बट क्यों नहीं लगाया? क्योंकि वहां पे देखो बोला है फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सब कुछ पॉजिटिव होता है, तो ये क्वेश्चन चिंदी है, इसमें हमारी गलती नहीं है, इसीलिए मॉड नहीं लगाया। अदरवाइज टेक्निकली यहाँ पे मॉड कॉस अल्फा आना चाहिए, बट मॉड नहीं लगाएंगे क्योंकि वो फर्स्ट क्वाड्रेंट है, फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। टेन अल्फा का वैल्यू तो आ भी गया, ये वन बाई सेवन आ गया, आगे वाला वैल्यू निकालो ये, तो उसके लिए ये वाली इक्वेशन आपको सॉल्व करनी पड़ेगी। अगेन इसका फॉर्मूला ये माइनस है, माइनस मतलब पापी इंसान, तो two sine square beta divided by two, इसका रूट है, तो यहां से साइन बीटा आ गया, ठीक है ना। तो यहां से आपके पास साइन बीटा का वैल्यू आ गया और वो है वन बाई रूट टेन। तो बस फटाक से एक राइट एंगल ट्राइंगल बना लो और क्या, राइट एंगल ट्राइंगल बनाएंगे, ये बीटा है, ये वन बाई रूट टेन है, तो ये कितना आ जाएगा, पाइथागोरस थ्योरम लगा दो, यहाँ पे थ्री आ जाएगा। तो टेन बीटा का वैल्यू कितना आ गया, तो टेन बीटा का वैल्यू वन बाई थ्री आ गया, बट अपने को चाहिए टेन टू बीटा, तो टेन टू बीटा निकालो, उसको अलग से निकाल लेते हैं, है ना। टेन टू बीटा, तो ये हो जाएगा two tan beta divided by one minus tan square beta. बस फॉर्मूला में सब्स्टिट्यूट कर दो, two tan beta, tan beta is one by three और वन माइनस वन बाई नाइन आ जाएगा। तो ultimately this is how much, this is two by three और नाइन बाई एट, तो ये आपका आ जाएगा थ्री बाई फोर आ रहा है मेरे ख्याल से, यस और नो, थ्री बाई फोर आ गया ये, तो थ्री बाई फोर सब्सटीट्यूट कर दो, one minus one by seven into three by four, तो फाइनल आंसर कितना आएगा, ये चार और इक्कीस है ना, दिस दिस और ये इधर twenty eight minus three, ultimately one आ रहा है आंसर।
पच्चीस पच्चीस दिख गया ना, ऊपर भी पच्चीस नीचे भी पच्चीस, twenty five upon twenty five, तो twenty five upon twenty five one is the answer. अरे चमका <clears throat> twenty eight upon twenty five वाला कौन है? अरे भाई सुधर जाओ थोड़ा सा <laughs> ठीक है, jee main का एग्जाम आने वाला है, अभी भी तुम ट्वेंटी एट अपॉन क्या क्या कर रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो। अगेन इस क्वेश्चन को देख के आपको कुछ फील हो रहा है? इस क्वेश्चन को देख के थोड़ी ना कमी सी फील हो रही है। किसकी कमी फील हो रही है? टू की। अगर यहां पे टू होता तो टू कॉस स्क्वायर थीटा वाला फॉर्मूला लग जाता, अगर यहां पे भी टू होता और यहां पे भी टू होता तो मजा आ जाता ना। तो बस टू ले आओ, हमने मल्टीप्लाई बाई टू कर दिया, डिवाइड बाई टू कर दिया। भाई तुम ही तो बोल रहे हो अगर टू होता सर तो मजा आ जाता, इसीलिए टू मल्टीप्लाई कर दिया, टू डिवाइड कर दिया, है ना। तो ये बेसिकली वन बाई टू को आप बाहर लिख लो, ओके, वन बाई टू को मैंने बाहर लिख दिया और ये इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, टू कॉस स्क्वायर टेन। तो ये अच्छा इंसान है ना तो प्लस आएगा, one plus cos two theta, okay, one plus cos two theta, और यहाँ पे टू कॉस कॉस, तो टू कॉस कॉस का फॉर्मूला क्या होता है, है ना, टू कॉस कॉस, ये वन बाई टू मैंने बाहर लिख दिया, ठीक है ना, ये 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 नीचे वाला जो टू है वो बाहर ही लिख दिया एकदम। ये वाला ब्रैकेट आप थोड़ा बड़ा सा ब्रैकेट बना लो, ओके, तो ये सब उसके अंदर है। इसको हमने क्या लिख दिया, टू कॉस स्क्वायर टेन को लिख दिया one plus cos two theta, तो टेन का डबल ट्वेंटी, और ये टू कॉस कॉस, तो वो आ जाएगा कॉस ए प्लस बी, तो सिक्सटी डिग्री, और plus cos A minus B करोगे तो फोर्टी डिग्री आ जाएगा। तो ये आ गया, और फिर यहाँ पे यहाँ पे आपके पास आ जाएगा one plus cos hundred, hundred degree आ जाएगा बेसिकली, ठीक है। तो ये आ गया पूरा। अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई करो, तो फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो यहाँ पे देखो आप ध्यान से, ये वन प्लस वन और ये कॉस सिक्सटी कितना होता है, कॉस सिक्सटी वन by two होता है, तो वन प्लस वन टू, ठीक है, वन प्लस वन टू और माइनस कॉस सिक्सटी, तो माइनस वन बाई टू, तो two minus one by two, two minus one by two होता है थ्री बाई टू, तो ये थ्री बाई टू बन गया, ठीक है। यहां पे आप लिख दो थ्री बाई टू, इसको इसको और इसको क्लब कर दिया। अब बचा क्या क्या, तो बचा कॉस ट्वेंटी, एक तो ये बचा, फिर ये माइनस कॉस फोर्टी एक ये बचा, तो माइनस कॉस फोर्टी, और एक ये बचा कॉस हंड्रेड, तो यहां पे आप लिख दो कॉस हंड्रेड, ठीक है। तो ये अब यहां पे फिर से फॉर्मूला लगाओ आप, ठीक है, इधर फिर से फॉर्मूला लगाएंगे तो क्या आएगा, वन बाई टू, इधर है थ्री बाई टू प्लस, और यहाँ पे कॉस माइनस कॉस, तो कॉस माइनस कॉस होता है minus two sine sine, okay, तो यहाँ पे आप फॉर्मूला लगाओ minus two sine sine, minus two sine sine कितना आएगा, यहाँ पे आएगा सिक्सटी बाई टू, तो थर्टी आएगा, ठीक है, और यहाँ पे आएगा ट्वेंटी माइनस फोर्टी, ये ध्यान रखना, C minus D, D minus C मत कर देना, तो twenty minus forty that is minus twenty, minus twenty divided by two, तो माइनस टेन आएगा यहाँ पे, ठीक है। और ये कॉस हंड्रेड को हम क्या लिख सकते हैं, कॉस हंड्रेड होता है कॉस नाइनटी प्लस टेन, तो ये आ जाएगा सेकेंड क्वाड्रेंट में, 90 प्लस 10 ना, 90 प्लस 10 मतलब सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट मतलब कॉस होता है नेगेटिव, तो माइनस साइन 10 आ जाएगा ये, ओके, माइनस साइन 10 ये आ जाएगा। ये जो कॉस 100 होता है that is same as minus sine 10। अब देखो ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गया, ठीक है, ये माइनस बाहर निकलेगा ना, तो ये माइनस और माइनस प्लस, और ये साइन 30 का वैल्यू होता है वन बाई टू, ओके, तो वन बाई टू और ये टू, ये भी कैंसिल हो गया। उसके बाद ये बन गया साइन 10, ये माइनस साइन 10, तो वो भी कैंसिल ना। अल्टीमेटली ये साइन 10 और ये माइनस साइन 10 वो भी कैंसिल, ठीक है ना। तो कैलकुलेशन करने के बाद आपको दिख गया कि भाई फाइनल आंसर क्या है, थ्री बाई फोर बचेगा, बस यही बचेगा और कुछ नहीं बचेगा। तो option B is the answer. ये चमका ऑप्शन बी। नेक्स्ट आ गया सबका फटाफट से, यस, अगर आपका आ गया तो आगे बढ़ते हैं और ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो। अगेन देखो इस तरह के क्वेश्चन काफी सारे हैं, इसकी एक स्ट्रैटेजी मैं आपको सिखा देता हूं। जब भी देखो ए, एक चीज बस आप मे, मेरी समझ लो, जब भी इस तरह के एंगल आता है ना पाई बाई एट, अब पाई बाई एट पे तो अपने को वैल्यू पता नहीं है, हमें पता है क्या कॉस पाई बाई एट नहीं पता है, साइन पाई बाई एट नहीं पता है, तो जब भी इस तरह के एंगल आता है ना उसको आप कुछ मान लिया करो, यही हमारी स्ट्रैटेजी है, ठीक है। हमारी स्ट्रैटेजी क्या है, हम यहाँ पे पाई बाई एट को कुछ मान लेंगे थीटा। अब पाई बाई फोर पे अपने को वैल्यू पता होता है, तो pi by four will be two theta ना, तो आप पाई बाई एट को थीटा मान लो और फिर पूरा क्वेश्चन टू थीटा में कन्वर्ट करने की कोशिश करो, तो टू थीटा का वैल्यू पाई बाई फोर है, वहां पे अपने को ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज पता है। तो आप सिंपल क्या करो, पाई बाई एट को थीटा पुट कर दो पहले तो, पाई बाई एट को थीटा पुट करेंगे तो कॉस क्यूब थीटा ये बन जाएगा कॉस थ्री थीटा, ठीक है, प्लस साइन क्यूब थीटा और ये बन जाएगा साइन थ्री थीटा। अब ये इसमें थीटा है और थ्री थीटा है, अपने को दोनों ही नहीं चाहिए, अपने को चाहिए टू थीटा। तो इसको सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करो, जब तक टू थीटा नहीं आ जाता है तब तक। ये थीटा भी नहीं चाहिए अपने को, थ्री थीटा भी नहीं चाहिए, अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए टू थीटा। अगर वो मिल गया तो लाइफ में मजा आ जाएगा, ठीक है। तो कैसे करेंगे आप बताओ इसको, तो देखो शॉर्ट में कर देते हैं। ये लिखा हुआ है cos cube, cos three theta का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है four cos cube minus three cos, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे साइन क्यूब और साइन थ्री थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, three sine minus four sine cube, ठीक है। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो तो फोर कॉस की पावर सिक्स माइनस थ्री कॉस की पावर फोर और यहाँ पे आ जाएगा थ्री साइन की पावर फोर, अंदर मल्टीप्लाई करते जाना, ठीक है, और माइनस फोर साइन की पावर सिक्स। अब इसको और इसको कंबाइन कर लो, अगर कंबाइन कर लेंगे तो फोर कॉमन, कॉस की पावर सिक्स माइनस साइन की पावर सिक्स, और इन दोनों को कंबाइन कर लो, इसमें से माइनस थ्री कॉमन ले लो, तो कॉस की पावर फोर माइनस साइन की पावर फोर, ये आ गया। अब इसको फैक्टराइज कर लो, इसको फैक्टराइज करेंगे तो क्या आएगा बताना, इसको फर्दर फैक्टराइज करेंगे तो कॉस की पावर सिक्स माइनस साइन की पावर सिक्स, तो a cube minus b cube लगाना पड़ेगा, तो a cube minus b cube लगाएंगे तो ये आएगा।
ठीक है, a cube minus b cube, तो a square plus b square plus a b, okay, a square plus b square plus a b, फिर माइनस थ्री है, और इसको फैक्टराइज करोगे तो a square minus b square, तो ए मतलब cos square plus sine square और cos square minus sine square, ये आ जाएगा। But cos square plus sine square तो वन होता है, ठीक है, तो उसको तो वन पुट कर देना। यस, तो अब आपका क्या होगा बताओ, इसके बाद, इसके बाद four cos square minus sine square, इसको भी आप लिख दो, इसका भी फॉर्मूला पता ना अपने को, ये होता है one minus two sine square cos square, इसका वैल्यू होता है one minus two sine square cos square, और यहाँ पे है plus sine square cos square, ultimately हो जाएगा one minus sine square cos square, ये हो जाएगा, और माइनस थ्री, और यहाँ पे cos square minus sine square, वो तो वन है, ठीक है। अब यहां से कॉमन ले लो, cos square minus sine square common है ना, इधर भी है इधर भी है, तो कॉमन ले लो, तो कॉमन ले लेंगे तो बचेगा क्या, बचेगा four minus four sine square cos square, ठीक है, और यहां से माइनस थ्री, तो ये आ गया। तो अल्टीमेटली ये क्या है, ये आपका है कॉस टू थीटा। अरे भाई cos square theta minus sine square theta क्या होता है, ये आपका बन गया कॉस टू थीटा, और यहाँ पे फोर माइनस थ्री वन, और ये आपका लिखा हुआ है साइन टू थीटा का स्क्वायर, तो अल्टीमेटली ये फिर से क्या बन गया, one minus sine square theta, one minus, अब ये टू थीटा में आ गया ना, तो खत्म, पाई बाई फोर पुट करो, ठीक है, टू थीटा आ गया, टू थीटा का वैल्यू पाई बाई फोर है, तो अपना जो ऑब्जेक्टिव था वो फाइनली क्लियर हो गया। और इसका वैल्यू आप one minus sine square theta को लिख सकते हो कॉस स्क्वायर थीटा, तो अल्टीमेटली ये आ गया कॉस क्यूब टू थीटा, और टू थीटा का वैल्यू है पाई बाई फोर, बस पाई बाई फोर पुट कर दो, दैट्स द आंसर. तो कितना आएगा फाइनली, वन बाई रूट टू का cube, okay, one by root two का क्यूब मतलब one by two root two आ जाएगा, ठीक है, one by two root two, option A is the answer. ये चमका कि नहीं? तो हमेशा ऐसे क्वेश्चन आएंगे, इसमें आप इसको क्या ले लोगे, थीटा ले लोगे, अगर थीटा ले लोगे तो काम बन जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं फटाफट से, थोड़ा इसको ट्राई करो, है ना, इसको आ, इसको कैसे करेंगे बताओ, इसको ये भी सिंपल है, इसमें भी देखो पाई बाई एट वाले एंगल्स है, बट यहाँ पे एक चीज और अच्छी है, ये यहाँ पे देखो ना, ये पाई बाई एट, तो यहाँ पे सेवन पाई बाई एट, तो इन दोनों को हम क्लब कर सकते हैं। तो बेसिकली आप क्या करो ना, ये सेवन पाई बाई एट को आप लिख दो pi minus pi by eight, ठीक है। सिमिलरली इन दोनों को भी क्लब कर सकते हैं, टू पाई बाई एट और सिक्स पाई बाई एट को, और इन दोनों को भी क्लब कर सकते हैं। तो देखो ऐसा करो, two sine pi by eight, फिर उसके बाद sine of two pi by eight, ठीक है, इसको सेम और इसको भी सेम, इसको हम टच नहीं करेंगे, ठीक है, स्टार्टिंग वाले जो तीन है उसको टच नहीं करेंगे, और उन तीनों को कन्वर्ट कर लो। तो इसको मैं लिख सकता हूं sine of pi minus three pi by eight.
ओके, इसको हम लिख सकते हैं sine of pi minus two pi by eight, और इसको हम लिख सकते हैं sine of pi minus pi by eight. अरे चमका। और ये sine of pi minus theta sine theta ही होता है क्योंकि सेकंड क्वाड्रेंट है तो पॉजिटिव ही आएगा, ठीक है, तो ये पॉजिटिव ही आएगा। तो ये आपका बन जाएगा sine three pi by eight, ये बन जाएगा sine two pi by eight और ये बन जाएगा sine pi by eight, sine of pi minus theta, that is sine theta only. तो ये सब स्क्वायर हो जाएगा ना, साइन पाई बाई एट एक यहां से और एक वहां से, तो sine square pi by eight हो जाएगा, ये भी स्क्वायर हो जाएगा sine square two pi by eight और ये भी स्क्वायर हो जाएगा। ये स्क्वायर वाला फंडा समझ में आया, क्योंकि सारे डबल डबल है, सारे दो दो बार आ जाएंगे, है ना। इसका value is same as this, इसका value is same as this and इसका value is same as the first one, ठीक है। तो ये आ गया। अब ये कितना है देखो, इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये तो लिखा हुआ है sine square pi by four, ये टू पाई बाई एट क्या होता है, ये टू पाई बाई एट मतलब पाई बाई फोर ना, तो sine square pi by four कितना होता है, sine square pi by four होता है वन बाई टू, तो ये वन बाई टू है और ये टू है, तो कैंसिल, ये चमका कि नहीं, वन बाई टू और टू, तो वो कैंसिल हो गया। अब बस आपके पास ये बचा है ना, आपके पास बस ये बचा कि sine square pi by eight और साइन स्क्वायर, ये थ्री पाई बाई एट को लिख दो four pi minus pi by eight, ठीक है, ऐसा फोर पाई माइनस पाई, तो ये बेसिकली बन गया pi by two minus pi by eight. तो sine of pi by two minus theta क्या होता है, कॉस थीटा, वो कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, कॉस में, क्योंकि sine of pi by two minus theta, sine pi by two minus theta is cos theta, तो cos square pi by eight आ गया। तो बस यहाँ पे sine square pi by eight, cos square pi by eight, तो फोर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, तो बेसिकली ये टू थीटा में कन्वर्ट हो गया ना, और आपका ऑब्जेक्टिव वही है कि आपको टू थीटा में कन्वर्ट करना है, तो ये बेसिकली बन जाएगा sine square pi by four, है ना, इसका डबल, पाई बाई एट का double, that is pi by four and divided by four, तो ultimately what is the answer, one by eight आ जाएगा, ठीक है, final answer is one by eight, option C is the answer. ये चमका कि नहीं, ये कितने लोगों को चमक गया, सिंपल कर लोगे और आगे बढ़े, यस। अच्छा, एक और टाइप का क्वेश्चन जो आजकल काफी फेमस है वो है कि आपको बोलते हैं कि tan pi by twenty four का वैल्यू निकालो। बेसिकली ये नहीं आया था, ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, jee main 2021 में कॉट पाई बाई 24 पूछा था, तो इसीलिए मैं आपको सोच रहा हूं कि tan pi by 24 का बता दो, तो ये तो आ चुका ना, अगली बार ये आएगा ना, तो ये कर लेते हैं, ये होमवर्क में आप ट्राई करना <laughs> ठीक है। तो this will be homework, but हाँ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है ये, ये आया था 2021 में कॉट पाई बाई 24, तो आपको मैं निकालना सिखाता हूं कि tan pi by 24 कैसे निकालेंगे। तो अगेन स्ट्रेटेजी वही है, आप इसको थीटा ले लो, ठीक है। अब अपने को पाई बाई ट्वेंटी फोर का वैल्यू नहीं पता है, but pi by twelve, pi by twelve होता है कितना, फिफ्टीन डिग्री होता है पाई बाई ट्वेल्व। तो pi by twelve will be two theta ना, तो अगेन मतलब टू थीटा में कन्वर्ट कर लो pi by twelve. Okay, pi by twelve will be two theta and pi by twelve is basically fifteen degree, और फिफ्टीन डिग्री पे वैल्यू अपने को पता होता है, समझ गए, मतलब tan थीटा का वैल्यू नहीं पता बट टू थीटा पे वैल्यूज पता है। तो बेसिकली आप क्या करो, थीटा को पाई बाई ट्वेंटी फोर ले लो। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है tan pi by twenty four, मतलब बेसिकली इसको आप लिख दो tan थीटा। और tan थीटा का कौन सा ऐसा फॉर्मूला यूज करे जो कि टू थीटा के फॉर्म में है, तो कोई भी एक फॉर्मूला सोचो, tan थीटा का कोई भी एक फॉर्मूला जो कि टू थीटा के टर्म्स में है और वो भी फिफ्टी, मतलब वो फिफ्टीन डिग्री बन जाएगा। तो एक फॉर्मूला ये होता है जिसको आप यूज कर सकते हो, which is one minus cos two theta upon sine two theta. ये वही तो बनेगा अगर आप इसको सिंप्लीफाई करके देखोगे तो माइनस है ना, माइनस मतलब पापी इंसान, तो टू साइन स्क्वायर थीटा, और नीचे वाला जो है वो है two sine theta cos theta. ये कितने लोगों को दिख गया कि tan थीटा है, ये कैंसिल, ये cancel, sine theta by cos theta tan theta दिख गया। तो ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, तो ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है, you can use this formula. अब इसमें टू थीटा जो है वो बेसिकली फिफ्टीन डिग्री है, तो two theta is basically fifteen degree. यहाँ पे सब्सटीट्यूट ही कर देता हूं मैं, ये जो आपका टू थीटा है वो बेसिकली, या चलो नोट्स में रहने देते, नहीं तो आधे लोगों को बाद में समझ में नहीं आएगा। तो अब अगले स्टेप में पुट कर देते हैं फिफ्टीन डिग्री, ठीक है। तो ये आ गया आपका, ठीक है। अब बस cos 15 का वैल्यू आपको पता है, अच्छा इंसान है तो पॉजिटिव आएगा, root three plus one by two root two, और वो नीचे पापी इंसान है तो ये आ जाएगा, ठीक है ना। अब इसको आप फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो two root two minus root three minus one, और नीचे कितना आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन। अब फिर इसको रैशनलाइज भी कर दो तो ये वैल्यू आ गया। अब इस वैल्यू को सुंदर बनाना पड़ेगा, इस फॉर्मेट में लाना पड़ेगा, ठीक है। इस फॉर्मेट में लाने के लिए आप क्या करो, ऊपर नीचे कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो, तो यहाँ पे भी आपका आ जाएगा रूट थ्री प्लस वन, और ये अब इसको पूरा थोड़ा सा मेहनत, इसके बाद आपको बस एक ही गाना गाना है कि भाई मैंने की है मेहनत, ठीक है। ये आ जाएगा टू रूट सिक्स, फिर ये आ जाएगा टू रूट टू, उसके बाद आ जाएगा माइनस थ्री, और उसके बाद आ जाएगा माइनस रूट थ्री, उसके बाद आएगा एक और माइनस रूट थ्री और माइनस वन, नीचे आ जाएगा थ्री माइनस वन तो टू आ जाएगा नीचे। अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो two root six plus two root two ठीक है, और माइनस फोर और माइनस टू रूट थ्री और डिवाइडेड बाई टू है। इसको फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो root six plus root two ना, टू से डिवाइड कर दो, माइनस टू और माइनस रूट थ्री। अब इसको फैक्टराइज भी करना पड़ेगा, तो फैक्टराइज करने के लिए इसको और इसको क्लब कर लो, यहां से रूट थ्री कॉमन आ जाएगा, तो रूट थ्री कॉमन ले लेंगे तो रूट टू बचेगा और माइनस वन बचेगा यहां से, और इन दोनों को क्लब कर लो तो यहां से कॉमन आ जाएगा प्लस रूट टू, तो बचेगा one minus root two, one minus, अच्छा वन माइनस रूट टू है और इधर रूट टू माइनस वन है, तो माइनस भी बाहर निकाल लो, इसको उल्टा कर दो और माइनस ले लो आप, ठीक है। तो माइनस कर देते हैं और रूट टू माइनस वन कर देते हैं, मतलब बेसिकली यहां से ये आया और ये फैक्टराइज हो गया ना, तो फाइनली आपका root three minus root two और रूट टू माइनस वन ये आ गया। तो कंपेयर कर लो, इसका वैल्यू थ्री आ गया, पी का वैल्यू, इसका वैल्यू टू आ गया और रूट टू माइनस वन, तो ये टू आ गया और ये वन आ गया, ठीक है, थ्री टू टू वन, तो finally three two two one is the answer. चमका, तो ये डायरेक्टली याद ही रखना आप, क्या पता कब आ जाए, आपको इतनी मेहनत कम करनी पड़ेगी, ठीक है। Root three minus root two याद करना भी सिंपल, थ्री टू टू वन, तो थ्री टू और टू वन एपी है, common difference is common, three two two one, <laughs> ठीक है, three minus two, two minus one. और इसका वैल्यू भी आसान है याद करना, इसका आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका आंसर ये है ऑप्शन बी। इसका वैल्यू ऐसे याद करो, देखो ये ये आंसर है root two plus root three plus, और ये जो टू है ना इसको आप लिख दो root four, root four plus root six, this is the answer, ठीक है, ये आंसर है। तो वैल्यू याद करना भी आसान है, root two plus root three plus root four plus root six, सब कुछ प्लस आता है इसमें, ठीक है। तो कॉट पाई बाई ट्वेंटी फोर और tan pi by twenty four ये आजकल ट्रेंडिंग है। अब ये fifteen degree, eighteen degree, thirty six degree ये सब पुराना जमाना हो गया, तो इसीलिए आजकल पाई बाई ट्वेंटी फोर ट्रेंडिंग है। तो पाई बाई ट्वेंटी फोर आप याद कर लो, <laughs> ठीक है ना, तो थोड़ा आसान पड़ेगा, ठीक है। चलो अब और आगे बढ़ते हैं, है ना, थोड़ा जल्दी से अपने को आगे बढ़ना पड़ेगा। कोसाइन सीरीज प्रोडक्ट वाली, तो जो कोसाइन सीरीज है, दो कोसाइन सीरीज है, एक तो समेशन वाली, एक प्रोडक्ट वाली। तो जो प्रोडक्ट वाली कोसाइन सीरीज है उसको देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे बेसिकली देखो टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, तो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस क्या क्या है, आप कोसाइन सीरीज कब लगा सकते हो, तो पहले तो ये समझो कि कोसाइन सीरीज हम कब लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि कभी भी मुंह उठा के कोसाइन सीरीज आप सोच रहे हो, नहीं कर सकते। कब लगा सकते हैं कोसाइन सीरीज? कोसाइन सीरीज तभी लगा सकते हैं जब आपके ये जो एंगल्स हैं वो किसमें होने चाहिए। तो पहली टर्म्स एंड कंडीशंस ये कि एंगल आपके जीपी में होने चाहिए और कॉमन रेशियो टू ही होना चाहिए।
कॉमन रेशियो का वैल्यू अगर थ्री भी हो गया तो भी नहीं चलेगा, जीपी होना चाहिए, कॉमन रेशियो टू होना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं चलेगा। Common ratio two, nothing else. अगर थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, नहीं चलेगा, वन बाई टू हो गया, नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा, बस आपका टू होना चाहिए कॉमन रेशियो, है ना, then only you can apply. अब दूसरी कंडीशन क्या है? दूसरी कंडीशन बस एक ही कंडीशन है वैसे तो, है ना, बाकी आप ये समझ लो कि ये ये सब टर्म्स का मतलब क्या है। तो यहाँ पे जो ए है that is basically the first angle, आप इसको बोल सकते हो फर्स्ट एंगल, या फिर आप इसको बोल सकते हो स्मॉलेस्ट एंगल, जो सबसे छोटा वाला एंगल है, okay, smallest angle, first angle या स्मॉलेस्ट एंगल आप, क्योंकि ये यही सबसे छोटा है ना, ये तो टू ए, फिर उसके बाद फोर ए, फिर उसके बाद यहां तक हम जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, नंबर ऑफ टर्म्स है एन, ये एन क्या है फॉर्मूला में? ये n is the number of terms, यहां पे जितने भी टर्म्स है ना, that is n, n is the number of terms और a is the smallest angle. तो बस आपको ये डायरेक्टली फॉर्मूला ही याद रखना है। फॉर्मूला याद करना भी मैं आपको सिखा देता हूँ, फॉर्मूला याद करना भी काफी आसान है। यहाँ पे एक बार अंदर एक बार बाहर, बस एक बार आपको अंदर लेना है two raise to n into a, और यहां पे बाहर लेना है two raise to n into sine A. तो बस फॉर्मूला भी आसान है, है ना, एक बार अंदर एक बार बाहर, और two raise to n, n is the number of terms, simple. A is the सबसे छोटा एंगल या फर्स्ट एंगल आप बोल सकते हो। तो जो भी सबसे छोटा एंगल है वही आपका फर्स्ट एंगल होगा, ठीक है। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं वो देख लेते हैं। देखो ये काफी भयंकर क्वेश्चन है, मतलब है ना, ये क्वेश्चन अगर आपने समझ लिया ना तो इससे डिफिकल्ट क्वेश्चन आने के चांसेस नहीं है, इससे डिफिकल्ट बन ही नहीं सकता बेसिकली। तो क्या ये कोसाइन सीरीज है? पहले तो ये बताओ क्या ये कोसाइन सीरीज है? एंगल जीपी में नहीं है, एंगल तो एपी में है ना, one two three four five six seven, तो ये तो एपी है। अगर ये एपी है तो इसमें क्या हम डायरेक्टली कोसाइन सीरीज लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते, कोसाइन सीरीज नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि एंगल जीपी में नहीं है। आपने ही बोला था सर कि एंगल जीपी में होना चाहिए और कॉमन रेशियो भी टू होना चाहिए तभी लगा सकते हैं। तो एंगल जीपी में लाओ, पहले उसको बनाओ, है ना। तो एंगल जीपी में नहीं है, एंगल जीपी में बनाने पड़ेंगे। तो बनाने के लिए क्या करो, सबसे छोटा एंगल तो ये है पहला टर्म, इसका अगर डबल करोगे तो ये आएगा, है ना। तो इसके बाद इसको लिख लो टू पाई बाई फिफ्टीन, है ना। तो इसको लिख दिया, फिर इसको लिख दिया। अब इसका डबल क्या होता है, आपको हर बार डबल करना है, है ना, टू फोर एट डबल करना आपको हर बार। तो इसका डबल ये है, तो इसके बाद इसको लिख दो आप, थोड़ा रीअरेंज करना पड़ेगा बेसिकली, ठीक है। तो इसके बाद इसको लिख दिया, सॉरी नीचे कितना आएगा फिफ्टीन, ठीक है। तो नीचे फिफ्टीन ये आ गया। अब फोर का डबल क्या होता है, फोर का डबल एट, और हमारे पास एट तो है ही नहीं, बट ये वाला जो टर्म है ना, इसको हम एट पाई बाई फिफ्टीन में कन्वर्ट कर सकते हैं क्या? ये जो कॉस ऑफ, देखो इसको साइड में कर लेते हैं कहीं पे भी, cos of seven pi by fifteen, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं pi minus eight pi by fifteen, मतलब ये सेकेंड क्वाड्रेंट आ गया, और सेकेंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है तो minus eight cos pi by ये आ गया है ना, माइनस आएगा, मतलब बेसिकली सेकेंड क्वाड्रेंट है। तो ये चमका कि नहीं, सेवन पाई बाई फिफ्टीन को pi minus eight pi by fifteen लिख दिया, तो pi minus theta, second quadrant, second quadrant में नेगेटिव होता है कॉस। तो बेसिकली ये जो है इसको आप कट कर दो और इसकी जगह लिख दो minus cos eight pi by fifteen. तो ये जो माइनस है उसको मैं आगे चिपका देता हूं, है ना, माइनस को आगे निकाल लिया कॉमन, क्योंकि सब कुछ मल्टीप्लीकेशन में है। और ये cos eight pi by fifteen आप यहां पे लिख दो, तो ये वाला काम भी बन गया ना। यहां तक सारे के सारे एंगल जीपी में है। अब एट का डबल है सिक्सटीन, वो आपको इसमें नहीं मिलेगा, तो यहीं पे आप स्टॉप कर दो। अब कौन कौन सी टर्म्स बच गई है ना, इसका काम हो गया, इसका काम भी हो गया, इसका काम भी हो गया और इसका काम भी हो गया। तो अब बचे कौन कौन, तो बचा एक तो ये, एक ये बचा है और एक ये बचा, ये तीन टर्म्स बच गए, ठीक है। अब इन तीनों में देखो कि जीपी बना सकते हैं क्या, तो ये थ्री पाई, ये थ्री का डबल सिक्स, तो ये जीपी बन जाएगा ना। तो आप एक और जीपी बना लो, यहां पे आप लिख दो cos three pi by fifteen और उसका अगला टर्म लिख दो cos six pi by fifteen, तो ये भी एक जीपी बन गई। अब क्या बचा, अब आपके पास बचा cos five pi by fifteen, और फाइव पाई बाई फिफ्टीन होता है पाई बाई थ्री, ये तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो cos pi by three, और cos pi by three का तो वैल्यू ही आपको पता होता है, तो वो डायरेक्टली हम वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, ठीक है। मतलब बेसिकली यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है वो तीन अलग अलग क्वेश्चन में ब्रेक हो गया। ये कोसाइन सीरीज है, ये भी कोसाइन सीरीज है और उसका वैल्यू अपने को पता है। अब चमका कि नहीं, तो अब यहां पे आप फॉर्मूला लगा सकते हो। और फॉर्मूला कैसे लगाते हैं सर, तो फॉर्मूला लगाने के लिए sine two raise to number of terms, number of terms गिनने होते हैं, एक दो तीन चार, चार है ना इसमें, तो number of terms are four multiplied by first angle. तो आपका फर्स्ट एंगल ये है और नीचे ये बस बाहर आएगा, ठीक है, ऊपर अंदर आएगा नीचे बाहर आएगा, तो ये बन गया बस आपके पास। ये आपका पहला फॉर्मूला लगा दिया। अब इसमें फॉर्मूला लगाओ तो इसमें आएगा sine two raise to number of terms कितने, एक दो, दो टर्म है, और फर्स्ट एंगल, तो फर्स्ट एंगल ये है, ठीक है, ए होता है फर्स्ट एंगल, ये ध्यान रखना, this is a, यहाँ पे this is a, तो ए हमेशा फर्स्ट एंगल होता है। और यहाँ पे ये बाहर आएगा टू रेस टू टू और sine of three pi by fifteen ये आ जाएगा, और मल्टीप्लाइड बाई ये कितना, कॉस सिक्सटी, तो cos sixty will be same as, है ना, ये आ जाएगा वन बाई टू। बस अब इसको सॉल्व करो, इसको फर्दर सॉल्व करेंगे तो क्या बन जाएगा, माइनस साइन, और ये आपका कितना बन रहा है, सिक्सटीन पाई बाई फिफ्टीन, तो सिक्सटीन पाई बाई फिफ्टीन बन रहा है ना यहाँ पे, सिक्सटीन पाई बाई फिफ्टीन को आप लिख दो pi plus pi by fifteen, लिख सकते हैं। और नीचे क्या है, नीचे हमारे पास है टू रेस टू फोर और sine of pi by fifteen, ठीक है। तो ये आ गया अगला टर्म। अगला टर्म यहां पे अगर आप देखोगे तो साइन कितना है, ये ये आपके पास है फोर इंटू थ्री ट्वेल्व, तो ट्वेल्व पाई बाई फिफ्टीन और नीचे है थ्री पाई बाई फिफ्टीन, तो ट्वेल्व पाई बाई फिफ्टीन को आप लिख दो pi minus three pi by fifteen, ठीक है, ऐसे लिख दो। और नीचे आपके पास है टू रेस टू टू और sine of three pi by fifteen, yes ये आ गया, और multiplied by one by two. अब इसका वैल्यू कितना आएगा बताना, ये है third quadrant pi plus theta, अगर थर्ड क्वाड्रेंट है तो नेगेटिव आएगा, ठीक है, नेगेटिव और साइन पाई बाई फिफ्टीन ये आ जाएगा, और नीचे आपके पास है टू रेस टू फोर और साइन पाई बाई फिफ्टीन, तो वो तो कैंसिल हो जाएगा ऊपर नीचे, ठीक है। यहाँ पे भी आपका ये सेकंड क्वाड्रेंट है पाई माइनस थीटा, तो सेकंड क्वाड्रेंट है तो पॉजिटिव ही आएगा, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव होता है, टू रेस टू टू और sine of three pi by fifteen और multiplied by one by two. तो देखो ये और ये कैंसिल हो गया, ये और ये कैंसिल हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो अल्टीमेटली आपका आंसर आ जाएगा four five six seven, two raise to seven आ गया, one upon two raise to seven मतलब वन अपॉन वन ट्वेंटी एट। अरे चमका कि नहीं, तो वही तो लाना था अपने को, वन अपॉन वन ट्वेंटी एट। ये चमका कि नहीं? तो ये काफी अच्छा क्वेश्चन था। आपको बेसिकली एक ही क्वेश्चन में एपी में दे रखे थे एंगल्स, तो एपी देख के डर थोड़ी जाएंगे, जीपी में कन्वर्ट करेंगे। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे जिसमें आपको पता भी नहीं लगेगा कि भाई एपी को जीपी में कैसे करें, <laughs> ठीक है, तो कर लोगे ना, मतलब पता अब तो लग ही गया खैर, ठीक है, बट आपको directly on the face GP नहीं देंगे, आपको देंगे एपी, और जीपी में बनाओ खुद से, मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है। सिमिलरली ये क्वेश्चन है, अब देखो इसमें साइन सीरीज गिवन है, साइन सीरीज का कोई फॉर्मूला होता ही नहीं है, केवल कोसाइन सीरीज होती है प्रोडक्ट में, only cosine series is there. Sine series जैसा दुनिया में कुछ एग्जिस्ट नहीं करता है, स्पेशली प्रोडक्ट में, मल्टीप्लीकेशन में, मल्टीप्लीकेशन में साइन सीरीज होती ही नहीं है। तो ये जितने भी टर्म्स है सबको कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये भी एक क्वेश्चन है, देखो ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें अगेन मतलब जैसा कि मैंने आपको बोला साइन सीरीज होती नहीं है, तो साइन सीरीज नहीं होती तो कॉस में कन्वर्ट करो। अब साइन को कॉस में कैसे कन्वर्ट करें, तो ये वाला फॉर्मूला बचपन वाला साइन थीटा को हम लिख सकते हैं कॉस 90 माइनस थीटा, ऐसे कर लो, ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो। तो यहां पे आपके पास है साइन थीटा, ये साइन थीटा को आप लिख दोगे कॉस 90 माइनस थीटा, यस और नो, ये कॉस में कन्वर्ट हो गया है ना, पाई बाई फोर्टीन। कॉस में कन्वर्ट करो सबको लाइन से, इसको भी कॉस में कन्वर्ट करो तो cos pi by two minus theta, और इसको भी कॉस में कन्वर्ट करो cos pi by two minus theta, और इसको कॉस में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये तो लिखा हुआ है साइन पाई बाई टू। अरे सेवन पाई बाई फोर्टीन क्या होता है, सेवन पाई बाई फोर्टीन होता है साइन पाई बाई टू ना, तो साइन पाई बाई टू का तो वैल्यू ही अपने को पता है डायरेक्टली। तो इस वाले टर्म में कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये नहीं कि उधर भी कॉस में कन्वर्ट कर रहे हो, खैर कर भी सकते हो, आपका कॉस जीरो ही आ जाएगा, कॉस जीरो विल बी वन, ठीक है। तो कर भी दोगे तो भी कोई मतलब ज्यादा डिस्ट्रक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करना जरा, तो सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, सेवन, तो सिक्स पाई बाई फोर्टीन आ जाएगा, यस और नो। यहाँ पे आ जाएगा कॉस और ऊपर कितना आ जाएगा, फोर पाई बाई फोर्टीन आ जाएगा यहाँ पे। और इसको सिंप्लीफाई करोगे तो, तो यहाँ पे टू पाई बाई फोर्टीन आ जाएगा और इसका तो वैल्यू ही वन है, ठीक है। अब इसको और थोड़ा फर्दर सिंप्लीफाई कर लो तो this is three pi by seven, यहाँ पे आपका आ जाएगा टू पाई बाई सेवन और ये है कॉस पाई बाई सेवन। तो अब ये कोसाइन सीरीज दिख गई ना, इसका डबल ये, तो रीअरेंज कर लो बस थोड़ा सा। तो रीअरेंज करेंगे तो कॉस पाई बाई सेवन, फिर cos two pi by seven और कॉस थ्री पाई बाई सेवन को फोर पाई बाई सेवन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि इसका डबल ये, इसका डबल फोर पाई बाई सेवन ना, तो फोर पाई बाई सेवन में कैसे कन्वर्ट करेंगे इसको, तो इसको लिखना पड़ेगा, इसको देखो अलग से करते हैं, कॉस थ्री पाई बाई सेवन, इसको आप लिख दो cos pi minus four pi by seven, four pi by seven, ठीक है। तो बेसिकली ये कौन सा क्वाड्रेंट है, सेकंड क्वाड्रेंट। सेकंड क्वाड्रेंट मतलब सेकंड क्वाड्रेंट में नेगेटिव आएगा, तो minus cos four pi by seven आएगा, ठीक है। तो यहां पे आप cos four pi by seven लिख लो, लेकिन एक माइनस भी आएगा तो माइनस आगे लगा दो, तो ये कोसाइन सीरीज बन गई। और एक बार कोसाइन सीरीज बन गई तो फॉर्मूला लगा देना बस, ठीक है ना। कोसाइन सीरीज बन गई तो फॉर्मूला यूज करो, माइनस बाहर है और फॉर्मूला इसमें नंबर ऑफ टर्म्स आर थ्री, तो साइन टू की power three multiplied by first angle, first angle is pi by seven, और नीचे आएगा टू रेज टू थ्री बाहर और साइन ऑफ पाई बाई सेवन। अरे चमका कि नहीं, कितने लोगों को चमक गया? ये कोसाइन सीरीज में एकदम क्लैरिटी आ रही है, एकदम क्रिस्टल क्लियर, फटाफट बता दो। अब ये ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा क्योंकि ऊपर एट पाई बाई सेवन है, वो एट पाई बाई सेवन को आप लिख देना pi plus pi by seven, तो खत्म ना, नीचे टू रेज टू थ्री और साइन ऑफ पाई बाई सेवन। तो ये बेसिकली आपका नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव भी हो जाएगा, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये कैंसिल, ये कैंसिल और ये भी कैंसिल। मतलब बेसिकली आपका जो न्यूमरेटर है वो minus sine pi by seven आएगा, तो minus of minus sine pi by seven, तो that will be plus sine pi by seven और नीचे भी प्लस ही है, तो कैंसिल, तो फाइनली आपका आंसर आएगा वन बाई एट, ठीक है। हेंस प्रूवड, ठीक है, इस क्वेश्चन में अपने को प्रूव ही तो करना था, हेंस प्रूवड, ये चमका वन बाई एट, तो हेंस प्रूवड। फील आई? यस। तो दो टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं कोसाइन सीरीज में जो कि बेहतरीन बनते हैं, एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। एक तो जिसमें एपी दिखा देंगे आपको, जीपी दिखाएंगे नहीं, वो आपको जीपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा खुद से। और दूसरे जिसमें साइन के टर्म्स में आ जाएगा तो फिर आपको कॉस में कन्वर्ट करना पड़ेगा। और साइन को कॉस में कन्वर्ट करने का एक ही फॉर्मूला होता है, that is ब्रह्मास्त्र। ठीक है, समझ गए, आगे बढ़ते हैं। अब एक jee main 2019 का क्वेश्चन ट्राई करते हैं, इसको ट्राई करना। तो अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो यहां से लेके यहां तक कोसाइन सीरीज है ऐसा आपको फील आ रहा होगा, बट इसमें सबसे स्मॉलेस्ट एंगल कौन सा है? मैंने आपको हमेशा बोला है कि स्मॉलेस्ट एंगल को पहले रखना है और फिर डबल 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 करते जाओ, A two A four A eight A, इस तरह से, है ना। तो यहां पे सबसे छोटा एंगल तो ये है ना, क्योंकि इसमें डिनोमिनेटर सबसे बड़ा है। तो जो भी सबसे छोटा एंगल है इसको रीअरेंज करना पड़ेगा, जो भी सबसे छोटा एंगल है उसको आगे लिखो और फिर आप उसका, इसका लास्ट सेकंड टर्म होगा cos pi upon two raise to nine. तो आपने टू से मल्टीप्लाई किया ना, ये चमका, ये जो एंगल है इसका डबल ये है क्योंकि इसमें टू रेस टू नाइन है, फिर उसका डबल आएगा pi upon two raise to eight, इस तरह से डबल डबल होता जाएगा। ओके, लास्ट वाला टर्म आपका ये आ जाएगा, तो पूरा उल्टा करना पड़ेगा आपको, ठीक है, ये, और फिर फॉर्मूला लगाओगे आप, और बाहर आपके पास है sine of pi upon two raise to ten, तो इसको टच करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, ये एज it is. तो ये कितने लोगों को चमका, ये सबसे छोटा एंगल, फिर इसका डबल यहां पे, इसका डबल आगे आएगा, double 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 double, last वाला एंगल ये। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, नंबर ऑफ टर्म्स देखो टू से स्टार्ट होकर टेन तक जा रहे हैं, तो number of terms are nine. ये चमक रहा है क्योंकि टू से चालू हो रहा है और टेन तक जा रहा है, तो number of terms are nine. तो sine of two raise to nine into first angle, ठीक है, और नीचे कितना आ जाएगा two raise to nine into sine of first angle. तो फर्स्ट एंगल ये है, ठीक है, हमेशा फर्स्ट एंगल आता है, ए मतलब फर्स्ट एंगल। और यहां पे आपके पास क्या है, मल्टीप्लाइड बाय ये वाला term which is sine of pi upon two raise to ten. तो देखो ये तो कैंसिल हो गया, ये और ये तो कैंसिल, और ये आपका बन जाएगा sine pi by two, simple. Sine pi by two is one, तो one upon two raise to nine आ गया, simple, one upon two raise to nine. तो बहुत ही चिंदी क्वेश्चन था ये तो, <laughs> डायरेक्टली फॉर्मूला लगाना था बस, कर लोगे इस तरह के क्वेश्चन। 2019 में मतलब ये आया था। तो फाइनल आंसर है one upon five one two, option A is the answer for this question, A for atoms, और हर एटम बनेगा टॉपर, ठीक है। यहां पे आ जाओ फटाफट, नेक्स्ट 18, 36 और 22.5 में आपको बस मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूं कि याद क्या करना है। एक तो आपको साइन 18 का वैल्यू याद होना चाहिए, एक आपको कॉस 36 का वैल्यू याद होना चाहिए, और एक आपको tan 22.5 का वैल्यू याद होना चाहिए। tan 22.5 मतलब अगर इसको रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो tan पाई बाई एट का है ना, ये पाई बाई एट आएगा क्योंकि 45 का आधा है।
तो पाई बाई फोर का आधा, ठीक है। तो साइन एटीन का वैल्यू होता है root five minus one by four. क्यों माइनस माइनस क्यों है? पापी इंसान है ना, पापी इंसान है तो नेगेटिव इंसान है। साइन, साइन का मतलब सिन, सिन का मतलब पाप, और ये अच्छा इंसान है तो इसमें प्लस आएगा बस। तो ये दोनों आप एक साथ याद कर लो, है ना, इन दोनों को एक साथ याद कर सकते हैं। एक पापी इंसान है, एक अच्छा इंसान है, पापी वाला नेगेटिव, अच्छा वाला पॉजिटिव। और इसका वैल्यू होता है रूट टू माइनस वन, ठीक है, सिंपल। इसका value is root two minus one. अगर आपसे कोई कोई कॉट ऑफ पाई बाई एट पूछे तो वो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, है ना। कॉट पाई बाई एट, इसको तो आप मतलब याद नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, क्योंकि कॉट पाई बाई एट को आप क्या लिख सकते हो, कॉट पाई बाई एट को आप लिख सकते हो one upon tan pi by eight, और टेन पाई बाई एट का वैल्यू आपको याद ही है, that is root two minus one. इसको रैशनलाइज कर सकते हो रूट टू प्लस वन, और ऊपर भी आपका आ जाएगा रूट टू प्लस वन, तो ultimately root two plus one ही आ जाएगा, ठीक है, ये वैल्यू आ जाएगा रूट टू प्लस वन। तो कॉट पाई बाई एट जो होता है ना वो रूट टू प्लस वन होता है, मतलब अगेन ये दोनों एक दूसरे के कॉन्जुगेट है, ठीक है। ये रूट टू माइनस वन, एक रूट टू प्लस वन, और ये ये भी एक दूसरे के कॉन्जुगेट है, ये भी एक दूसरे के कॉन्जुगेट है, ठीक है। तो ये क्लियर है क्या, साइन एटीन, कॉस थर्टी सिक्स और टेन पाई बाई एट, ये सारी वैल्यूज आपको याद रखनी है। और हाँ, इसको भी रेडियन में मतलब बेसिकली ध्यान रखो, तो साइन एटीन जो है उसको रेडियन में लिखेंगे तो रेडियन में कितना होता है ये एटीन मतलब पाई बाई टेन। तो अगर आपको कहीं पे भी पाई बाई टेन दिखे तो वो पता होना चाहिए कि भाई बेसिकली that is eighteen degree, है ना। कुछ लोग पाई बाई टेन देख के डर जाएंगे, भाई एटीन डिग्री है सिंपल। और थर्टी सिक्स मतलब पाई बाई एटीन का डबल, तो पाई बाई टेन का डबल, तो that will be pi by five, pi by ten का डबल कर दो ना तो कॉस पाई बाई फाइव। तो ये सारे नोन वैल्यूज है, ठीक है। अगर कहीं पे भी आपको पाई बाई टेन दिखता है तो आंखों में चमक, अगर पाई बाई फाइव दिखता है तो आंखों में चमक आ जानी चाहिए। इस, इसकी वैल्यूज पता है, इसकी वैल्यूज पता है, पाई बाई एट की वैल्यूज भी पता है, और पाई बाई ट्वेल्व की वैल्यू भी पता है। पाई बाई ट्वेल्व होता है फिफ्टीन डिग्री, तो sine of pi by twelve that is sine fifteen degree. अभी हमने यूज भी किया था इसको, तो वो होता है root three minus one by two root two. चमक गया ना। तो पाई बाई ट्वेल्व का वैल्यू भी अपने को पता है। तो कौन कौन सा वैल्यूज पता है, pi by ten, pi by five, pi by twelve और पाई बाई एट, ये सारी वैल्यूज अपने को ऑलरेडी याद है, ठीक है। ये चमका क्या, इससे डरने का नहीं है, अपन झुकेगा नहीं, ठीक है। <laughs> अपन किसी से भी झुकेगा नहीं। Pi by twelve, pi by ten, pi by five, pi by eight, ये सब हमारे कंट्रोल में है, हमारे कहने पे ही चलेंगे, ठीक है। यस, चलो और आगे बढ़ते हैं।
अब बात करते हैं मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू। तो बहुत सारे trigonometry में रेंज वाले क्वेश्चंस आते हैं, मतलब आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन दे देंगे और फिर बोलेंगे कि इसका मैक्सिमम वैल्यू बताओ, इसका मिनिमम वैल्यू बताओ, रेंज वाले क्वेश्चन। इन शॉर्ट इसका टाइटल वही है कि भाई रेंज वाले क्वेश्चन। एंड अगेन मतलब ऐसा jee main में काफी सारे क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुके हैं, एनटीए में काफी सारे क्वेश्चंस है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें बहुत सारे टाइप है, मतलब बहुत सारे तो क्या, चार टाइप है बेसिकली, टाइप 1 2 3 4। तो पहला जो टाइप है वो बहुत ही चिंदी है, है ना, that is by using the range of the standard functions. तो साइन एक्स कॉस एक्स है ना, ये जितने भी स्टैंडर्ड फंक्शंस होते हैं उनके रेंज आपको ऑलरेडी पता है, उनका रेंज यूज करके आप ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का रेंज निकाल सकते हो। दैट इज टाइप 1, है ना। जैसे एग्जांपल ही ले लो आप डायरेक्टली, लाइक फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछ रहा है कि find out the maximum and the minimum value of this. तो आपको ऑलरेडी पता है ना कि भाई जो कॉस एक्स होता है वो हमेशा माइनस वन और वन के बीच में ही रहता है। ये कॉस एक्स कितना भी फैल जाए रहेगा तो माइनस वन और वन के बीच में, और फिर इसमें प्लस टू कर दो, तो यहाँ पे प्लस टू कर दो, इधर भी प्लस टू कर दो, इधर भी प्लस टू कर दो, तो अब ये बन जाएगा वन, ये बन जाएगा वाई और ये बन जाएगा थ्री। तो फाइनल आंसर क्या आएगा, इसका रेंज आ जाएगा वन से थ्री, ठीक है। This is the final answer. तो आप मतलब बेसिकली पूरा रेंज निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये तो बहुत ही चिंदी क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन तो आप कर ही लोगे। सेकेंड टाइप होता है A sine theta plus B cos theta, ये भी आपको याद आ रहा होगा, है ना। इसका मैक्सिमम वैल्यू होता है under root of A square plus B square और मिनिमम वैल्यू होता है minus under root of A square plus B square. इसमें ये ध्यान रखना कि दोनों पे एंगल सेम होना चाहिए, मतलब इधर जो भी एंगल है वही एंगल इधर होना चाहिए। अगर मान लो ऐसा कुछ आपको गिवन है कि A sine A plus B cos B, अगर अलग अलग एंगल्स है तो फिर ये मत लगा देना, तो ये कॉन्सेप्ट मत लगा देना, है ना। ये कॉन्सेप्ट तभी एप्लीकेबल है जब दोनों एंगल सेम है। साइन के अंदर जो है वो थीटा होना चाहिए, कॉस के अंदर भी थीटा ही होना चाहिए, both of them must be equal, तभी हम बोल सकते हैं कि उसका मैक्सिमम वैल्यू ये होगा और मिनिमम वैल्यू ये होगा। ये चमका क्या? यस, नेक्स्ट आगे बढ़े, ओके। तो इसका आंसर बताओ चलो, है ना, सेवन कॉस, तो इसका मैक्सिमम वैल्यू आएगा under root of seven square plus twenty four square और मिनिमम वैल्यू आएगा minus under root of seven square plus twenty four square. तो ये तो पाइथागोरियन ट्रिपलेट है ना, तो कितना कितना हो जाएगा ये, ये बेसिकली सॉल्व करोगे तो माइनस ट्वेंटी फाइव और ये प्लस ट्वेंटी फाइव, तो इसका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। Seven square plus twenty four square is basically twenty five. समझ गया? तो ये तो अगेन मतलब काफी सिंपल है, ये ट्राई करो, चलो ये काफी अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपसे बनना चाहिए, ये एक बार ट्राई करना। ये क्वेश्चन अगर आपसे बन गया मतलब यू आर गोइंग गुड, <laughs> ठीक है। ये कैसे करेंगे, sine square A minus sine square B, तो पहले तो फील आ रही है कौन सा फॉर्मूला यूज करना है, पहले तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा ना। तो हमने अभी अभी देखा था, वो एक ट्रिक से याद भी किया था, ये आपका लिखा हुआ है sine square A minus sine square B, तो इसको हमने ऐसे याद किया था कि sine of A plus B और ए माइनस बी, ठीक है, sine A plus B sine A minus B, याद आया? ये वाला फॉर्मूला यूज कर लो, A square minus B square is A plus B A minus B, ठीक है, A square minus B square. तो वाई को अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो साइन ऑफ और ए प्लस बी, अच्छा दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ऐड करना जरा, 15 pi by eight minus four x plus seventeen pi by eight minus four x, ये आएगा, ठीक है, और multiplied by sine A minus B. तो अगर आप ए माइनस दोनों दोनों एंगल को सब्ट्रैक्ट करो तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर एक्स फोर एक्स तो कैंसिल हो जाएगा, और यहां पे आ जाएगा 15 pi by eight, 15 pi by eight minus seventeen pi by eight, ये आ जाएगा, ठीक है। एक बार प्लस करना है, एक बार माइनस करना है, sine of A plus B और sine of A minus B. तो अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई करो, फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना आ रहा है, ये आपका बन जाएगा thirty two pi divided by eight, तो फोर पाई आ गया, ठीक है, और माइनस फोर माइनस फोर तो माइनस एट एक्स आ गया, और इधर इधर बेसिकली आपका आ जाएगा minus two pi by eight, मतलब माइनस पाई बाई फोर आ रहा है, ठीक है, तो माइनस तो बाहर निकल जाएगा। और ये कौन सा क्वाड्रेंट आएगा, फोर पाई माइनस समथिंग, तो फोर पाई कहां पे पाया जाता है, अगर आप यहां पे देखोगे तो यहां पे आएगा ना zero two pi four pi, four pi यहां पे आएगा इस तरफ, और फोर पाई माइनस करना है, माइनस मतलब क्लॉकवाइज में आपको जाना पड़ेगा, ओके, तो फोर पाई माइनस क्लॉकवाइज, तो फोर्थ क्वाड्रेंट आ जाएगा बेसिकली, ये आपका आएगा, ठीक है, फोर्थ क्वाड्रेंट। और अगर फोर्थ क्वाड्रेंट है तो नेगेटिव होगा, तो ये नेगेटिव होगा बेसिकली, तो माइनस साइन, और ये के पाई है ना, तो सिंस के पाई है तो साइन का साइन ही रहेगा, तो साइन का साइन रहेगा, तो ये आ गया, और यहाँ पे आपके पास है minus one by root two, तो माइनस माइनस को प्लस कर लो, तो बेसिकली आपका ये आ गया sine of eight x upon root two, ये आ गया ना। तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, ये साइन ऑफ डब्बा आ गया, अगर साइन ऑफ डब्बा आ गया तो मैक्सिमम वैल्यू वन न्यूमरेटर का, और मिनिमम वैल्यू माइनस वन, तो बेसिकली पूरे y का मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगा। एक बार इसको वन ले लो तो वन बाई रूट टू, और मिनिमम के लिए माइनस वन ले लो तो माइनस वन बाई रूट टू। तो फाइनल आंसर क्या है इसमें, फाइनल आंसर ये आएगा कि जो y है उसका रेंज है माइनस वन बाई रूट टू से प्लस वन बाई रूट टू। ये कितने लोगों को चमका, अरे चमका कि नहीं, ये चमक गया होगा। माइनस वन बाई रूट टू से plus one by root two, yes और नो? अरे चमका माइनस, हाँ काफी लोगों का आंसर आ गया, क्या बात है। चलो और आगे बढ़ते, बस अब जरा सा ही बचा है, है ना, दो टाइप बचे, then the class will be over. Okay, तो बस 15 मिनट्स का टाइम अपने पास है, जल्दी से कर लेते हैं। ये क्वेश्चन बताओ, ये काफी अगेन अच्छा क्वेश्चन है, है ना, और ये आया था अपना jee main 2020 में, ठीक है। तो jee main 2020 का क्वेश्चन एक बार ट्राई करते हैं, कैसे करेंगे ये बताओ। यहाँ पे बेसिकली पहले तो सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, रेंज ऑफ द फंक्शन पूछा है, तो एक काम करो इसमें और इसमें फॉर्मूला लगा देना, क्योंकि इधर थ्री पाई बाई फोर, इधर भी थ्री पाई बाई फोर, तो ये कॉस माइनस कॉस वो फॉर्मूला लगा देना और इन दोनों में फॉर्मूला लगा देना, क्योंकि यहाँ पे भी पाई बाई फोर है और इधर भी पाई बाई फोर है। तो एक बार फॉर्मूला लगाना, एफ एक्स को सिंप्लीफाई करते हैं तो एफ एक्स अपना आ जाएगा लॉग बेस रूट फाइव और ब्रैकेट के अंदर थ्री प्लस यहाँ पे कॉस माइनस कॉस, तो कॉस माइनस कॉस क्या होता है, कॉस माइनस कॉस होता है माइनस टू साइन साइन होता है ये तो, तो कॉस माइनस कॉस तो माइनस टू साइन साइन, ठीक है, माइनस टू साइन साइन, और एक बार दोनों को ऐड करेंगे तो दोनों को ऐड करके डिवाइड बाई टू, ओके, तो this plus this x x cancel हो जाएगा और डिवाइड बाई टू करेंगे तो थ्री पाई बाई फोर आएगा। और एक बार दोनों को सब्ट्रैक्ट करो तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो three pi by four cancel हो जाएगा, दिस माइनस दिस, अरे चमका ना, अलग से मैं लिख देता हूं जिनको नहीं चमक रहा है, दिस माइनस दिस और डिवाइड बाई टू, ठीक है, c minus d divided by two, ultimately ये आ जाएगा एक्स आ जाएगा बस, और क्या, यहाँ पे एक्स आ जाएगा। और यहाँ पे फॉर्मूला लगाओ कॉस प्लस कॉस, तो कॉस प्लस कॉस होता है two cos cos, okay, cos plus cos तो टू कॉस कॉस, एक में आ जाएगा पाई बाई फोर और एक में आ जाएगा एक्स, तो ये आ गया बस अल्टीमेटली, ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब साइन थ्री पाई बाई फोर का वैल्यू कितना होता है, ये सेकेंड क्वाड्रेंट है, पॉजिटिव ही होगा, थ्री पाई बाई फोर मतलब pi minus pi by four, second quadrant positive, तो इसका वैल्यू तो होता है one by root two, substitute कर दो आप, ठीक है, तो लॉग बेस रूट फाइव यहाँ पे आपके पास है, ये बन जाएगा टू अपॉन रूट टू ना, तो रूट टू आ जाएगा, ये चमका कि नहीं, ये टू और ये वन अपॉन रूट टू, तो कैंसिल कर लेना, ठीक है। सिमिलरली ये टू और ये वन अपॉन रूट टू, तो उधर भी कैंसिल कर लेना, तो रूट टू साइन एक्स और यहां पे बन जाएगा root two cos x, root two cos x, ये आ गया। तो बस अब कैसे करेंगे फर्दर, फर्दर करने के लिए रूट फाइव है ये, और यहाँ पे ना आप कॉमन ले लो, रूट टू कॉमन ले लो। अगर मैं रूट टू कॉमन ले लूंगा तो cos x minus sine x, यहां पे आ जाएगा cos x minus sine x, ये आ गया, ठीक है, तो ये आ गया। अब ये cos x minus sine x का रेंज क्या होगा वो आप इधर देख लो, है ना, या यहीं पे देख लो, चलो cos x minus sine x, तो दोनों का कोएफिशिएंट है वन वन ना, मतलब वन और माइनस वन समझ लो, तो ये वाला फंडा लगेगा अपना, ठीक है, कौन सा वाला, ये वाला, कॉस एक्स का कोएफिशिएंट वन है और साइन एक्स का कोएफिशिएंट माइनस वन है, तो under root of one, one square plus minus one square या one square plus one square कर लो तो रूट टू आ जाएगा ना मैक्सिमम वैल्यू। तो ये जो क्वांटिटी है इसका वैल्यू वेरी करेगा from minus root two to plus root two. ये चमका माइनस रूट टू से plus root two close bracket, ठीक है, क्योंकि इक्वल टू भी होता है यहाँ पे, equal to is already there, तो क्लोज ब्रैकेट आता है हमेशा, ठीक है। तो माइनस रूट टू से प्लस रूट टू और फिर रूट टू से मल्टीप्लाई करोगे, अगर आप रूट टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा थ्री प्लस और root two into root two तो माइनस टू, और फिर root two into root two तो यहाँ पे टू, तो ये आ गया। तो बेसिकली ये क्वांटिटी कहां से कहां वेरी करेगा, थ्री माइनस टू वन। अच्छा, तो इसका रेंज मैं यहां पे लिख देता हूं वन और थ्री प्लस टू फाइव, तो ये आ गया बस इसका रेंज। और इसका लॉग बेस रूट फाइव लेना है आप, यहाँ पे आप लगा लो, आ, चलो जगह की कमी है इधर ही कर लेते हैं, ठीक है। तो लॉग बेस रूट फाइव और उसके अंदर है वन और फाइव, ठीक है। तो एक बार इसका ले लो, एक बार इसका ले लो, तो लॉग वन जीरो आएगा और ये वाला लॉग कितना आएगा, ये लॉग रूट फाइव की पावर कितना करेंगे ताकि फाइव आ जाए, टू आएगा ना इसका वैल्यू। तो जीरो से टू दिख रहा है सबको, है ना, रूट फाइव की पावर टू करोगे तभी तो फाइव आएगा, लॉग की बेसिक प्रॉपर्टी है ये तो। तो जीरो से टू आ रहा है, मतलब option D is the answer, ठीक है ना। चमक गया, कर लोगे। बस आपको यहाँ पे सिंपल कॉन्सेप्ट यूज करना था फॉर्मूला लगाने के, तो ऑलवेज फर्स्ट सिंप्लीफाई, एक बार सिंप्लीफाई कर लोगे ना उसके बाद आपको दिख जाएगा, सिंपल एज that, ठीक है। अच्छा, और आगे बढ़ते हैं, अब टाइप थ्री पे आ जाओ। Type three is quadratic. Quadratic वाले सवाल सबसे ज्यादा आते हैं, ठीक है। तो ये सबसे भयंकर इंपॉर्टेंट टाइप है, इसी के क्वेश्चन सबसे ज्यादा आते हैं। इसमें आपको एक क्वाड्रेटिक दे देंगे और फिर पूछेंगे कि y का मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू बताओ, ठीक है। तो जस्ट फाइंड आउट द, इसमें आपको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो परफेक्ट स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट करेंगे बताओ। Y का वैल्यू आपको गिवन है two cos square plus cos plus one, short में कर लेते हैं, है ना। परफेक्ट स्क्वायर बनाना सबको आता है, अगर परफेक्ट स्क्वायर बनाना नहीं आता है तो ध्यान से देखो, सबसे पहला स्टेप हमेशा यही होता है कि जो भी आपका स्क्वायर वाला टर्म है ना उसका कोएफिशिएंट वन बना लो, मतलब जो भी उसके आगे है वो कॉमन ले लो। तो यहां से टू कॉमन ले लो, अगर टू कॉमन ले लेंगे तो cos square plus cos by two plus one by two आ जाएगा। ये कितने लोगों को चमका, टू कॉमन लेना पड़ेगा। अरे परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करोगे ना तो परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट कैसे करते हैं, उसके लिए ये जो भी स्क्वायर वाला टर्म होता है उसका कोएफिशिएंट वन बनाना पड़ता है। अब मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट कितना है, वन बाई टू है, तो जो भी आपका मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट है मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट वन बाई टू दिख रहा है, उसको डिवाइड बाई टू करते हैं, है ना। सिंपल कॉन्सेप्ट ये होता है कि जो भी मिडिल टर्म का कोएफिशिएंट है उसको डिवाइड बाई टू करो, उसका स्क्वायर ऐड करो और सब्ट्रैक्ट करो। ये कितना आएगा, वन बाई फोर आएगा ना। तो वन बाई फोर का स्क्वायर ऐड करेंगे और सब्ट्रैक्ट करेंगे इसमें, ठीक है। मतलब यहीं पे मैं कर देता हूं, चलो। तो ये वन बाई टू को थोड़ा आगे शिफ्ट कर दो, वन बाई टू को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। इसमें हम क्या करेंगे, वन बाई फोर का स्क्वायर ऐड करेंगे और सब्ट्रैक्ट करेंगे। ये चमका तो ये परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। देखो अब ये बन गया टू और ये पूरा परफेक्ट स्क्वायर दिख गया। ये किसका परफेक्ट स्क्वायर है, कॉस प्लस वन बाई फोर का होल स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास है माइनस वन बाई सिक्सटीन और प्लस वन बाई टू, ठीक है। तो ये आ गया। अब इसको फर्दर सिंप्लीफाई करो, तो फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो y इक्वल टू टू और यहाँ पे ये बन जाएगा cos plus one by four का होल स्क्वायर, ठीक है। परफेक्ट स्क्वायर बन गया ना, उसके बाद बहुत ये सिंपल है। तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन और प्लस एट, तो सेवन बाई सिक्सटीन आ रहा है, मतलब बेसिकली सेवन अपॉन सिक्सटीन ये आ रहा है ना। टू को अंदर भी मल्टीप्लाई कर दो, तो अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो पहले इसको लिख देते हैं सेवन बाई एट आएगा और बाद में इसको लिख देते हैं टू इंटू और फुल फॉर्म भी लिख देते हैं cos x plus one by four का होल स्क्वायर। ये आ रहा है देखो परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करने के बाद सबका यही आ रहा है, ये आ गया परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट हो गया। एक बार परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट हो गया ना, तो अब आप यहां पे दिमाग लगाओ कि y का वैल्यू मिनिमम से मिनिमम कब आएगा और मैक्सिमम से मैक्सिमम कब आएगा। और क्वेश्चन में आपको बोल रहा है कि small m is the minimum value, capital M is the maximum value. तो जो भी आपका मिनिमम वैल्यू है वो स्मॉल एम है और जो मैक्सिमम वैल्यू आएगा वो कैपिटल एम है। तो ये ये कब आएगा बताना। तो मिनिमम तो तभी होगा ना जब ये मिनिमम होगा। ये y minimum कब होगा, जब ये मिनिमम होगा। और ये मिनिमम से मिनिमम कितना हो सकता है, जीरो, क्योंकि होल स्क्वायर है ये, तो नेगेटिव तो हो नहीं पाएगा। मिनिमम से मिनिमम ये जीरो हो सकता है। तो मिनिमम वैल्यू कितना आएगा y का, सेवन बाई एट आएगा जब ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो मिनिमम वैल्यू तभी आएगा जब cos x का वैल्यू कितना हो जाएगा, when cos x becomes minus one by four, ठीक है, तभी आपका y का मिनिमम वैल्यू आएगा। और मैक्सिमम वैल्यू कब आएगा, जब cos x कितना बन जाएगा, जब cos x बन जाएगा वन, क्योंकि जब cos x maximum होगा तभी तो y भी मैक्सिमम होगा ना, ठीक है। तो cos x को वन पुट कर दो और सॉल्व कर लो, तो सेवन बाई एट और plus two times one plus one by four और इसका होल स्क्वायर, तो सेवन बाई एट और plus two into twenty five by sixteen, तो ये कितना आ रहा है, twenty five plus seven, thirty two divided by eight आ रहा है, फोर आ रहा है क्या ये, तो ये वैल्यू फोर आ रहा है, ठीक है। तो मिनिमम वैल्यू आ गया।
Maximum वैल्यू भी आ गया। अब आपसे पूछा है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ, बस वैल्यू पुट कर, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है, ठीक है, और ये एनटीए का क्वेश्चन है, तो एनटीए का क्वेश्चन है मतलब आने के चांसेस है, तो बस वैल्यू पुट कर दो। मैक्सिमम वैल्यू 4 है और मिनिमम वैल्यू है सेवन बाई एट, तो सेवन बाई एट ये कितना हो जाएगा, thirty two divide by seven, okay, thirty two divided by seven will be four point something, four point something का ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो फाइनल आंसर 4 होगा इसका, ठीक है। इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा, फाइनल आंसर 4 आएगा। ये चमका कि नहीं, ये कितने लोगों को चमक गया, सिंपल कर लोगे, बहुत आसान है ये क्वेश्चन, बट इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करके कर लोगे ना, तो क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए, ठीक है। ये कन्वर्ट करना जिन लोगों को नहीं आता है, इसका एक शॉर्ट्स बना दूंगा मैं, एटॉमिक शॉर्ट्स, आजकल आप देख रहे हो कि नहीं, एटॉमिक शॉर्ट्स, इसका एक मैं बना दूंगा, काफी अच्छा मेथड है। अगर नहीं, वैसे तो I think आता ही होगा, बट इसका एक फिक्स मेथड है, है ना, वो भी हम अलग से उसको डिस्कस कर लेंगे, अभी ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं करते अलग से। ये चलो आ जाओ टाइप 4 है ना, लास्ट टाइप। तो टाइप 4 क्या है, टाइप 4 ये है कि अगर इस तरह का फॉर्मेट आता है A square tan square theta plus B square cot square theta, तो इसका मिनिमम वैल्यू आपसे पूछ सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम तो इसका इनफाइनाइट होगा, क्योंकि आपको पता ही कि टेन थीटा का जो ग्राफ होता है एकदम आसमान तक जाता है, ओके। तो मतलब मिनिमम वैल्यू ये आएगा, मैक्सिमम वैल्यू आपसे कभी पूछेगा ही नहीं, क्योंकि maximum value of this expression will be infinite, तो इनफाइनाइट तो कभी पूछेगा नहीं, minimum value they might ask. अब ये टू ए बी कैसे आया, तो उसका लॉजिक है, दो लॉजिक है, या तो परफेक्ट स्क्वायर से कर सकते हो या फिर इसका डेरिवेशन आप ए एम जी एम से भी समझ सकते हो, है ना, you can use A M G M या परफेक्ट स्क्वायर। अब I think already since chat में बहुत सारे लोग ए एम जी एम तो लिख ही रहे, तो उनको वो वाला पार्ट तो चमक ही गया, तो मैं इसलिए आपको परफेक्ट स्क्वायर वाले मेथड से बताऊंगा, ठीक है। जो आपको ऑलरेडी आता है वो बता के क्या फायदा, वो तो आपको आता ही है ना। परफेक्ट स्क्वायर वाले मेथड से मैं आपको बताता हूं, इसको परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो ऐसे लिख सकते हैं ना, इसका होल स्क्वायर कर दो और प्लस टू ए बी कर दो। ये कितने लोगों को चमका? अगर मैं ए टेन थीटा इसका इसका होल स्क्वायर है तो इसमें उल्टा सोचो ना, इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर और मिडिल टर्म आएगा माइनस टू ए बी, तो since minus two A B आएगा तो मैंने बैलेंस करने के लिए प्लस टू ए बी कर दिया, ठीक है। तो अल्टीमेटली अब इसका मिनिमम वैल्यू कब आएगा, ये आपका वाई है, तो वाई का मिनिमम वैल्यू तभी आएगा जब ये जीरो बन जाएगा, ठीक है। जब ये जीरो बन जाएगा तभी तो मिनिमम वैल्यू आएगा टू ए बी। तो परफेक्ट स्क्वायर से भी कर सकते हो और ए एम जी एम से तो दिख ही रहा है, arithmetic mean greater than equal to geometric mean, tan square cot square cancel हो जाएगा और वो टू क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू ए बी दिख गया, रूट भी होता है ना उसमें, तो टू ए बी वो तो आपको दिख ही रहा है, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं।
Conditional identities. Conditional identities again मतलब काफी सिंपल है, ठीक है। कंडीशनल आइडेंटिटीज में अगेन मतलब आपको बस ये छह आइडेंटिटीज है टोटल, जिनको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अगेन ये सिंपल है, इसमें बस आप ये ध्यान रखना कि a plus B plus C जो होता है इसको हम यूज करते हैं पाई, मतलब basically A B C are angles of a triangle, है ना। ये कंडीशनल में अगेन ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, अगर आप पीवाईक्यूज में देखोगे तो इसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है, बट हाँ इसको याद करके रखो ताकि इन केस अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है तो, तो ये छह की छह आप नोट कर लेना, नोट्स में इसको डाल दिया है, वहां से आप नोट कर सकते हो। इसको अल्टीमेटली तो याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। तो कंडीशनल में अगेन ज्यादा हम टाइम स्पेंड नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे। बस एक दो टॉपिक और बचे हैं, फटाफट से उसको भी कवर कर लेते हैं। वैसे टाइम हो गया है बट फिर भी छोटे छोटे टॉपिक्स है। एक है समेशन सीरीज, है ना, इसको कवर कर लेते हैं। समेशन सीरीज अगेन बहुत सिंपल है। समेशन सीरीज मतलब एक कोसाइन सीरीज है और एक साइन सीरीज है, है ना। समेशन ऑफ साइन सीरीज और समेशन ऑफ कोसाइन सीरीज। तो ये आपको याद आ रहा होगा। इसमें बस इतना ही डिफरेंस होता है कि मतलब अगेन पहले तो टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई, तो इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होते हैं, तो पहली बात तो ये कि आपके जो एंगल्स है वो एपी में होने चाहिए, ठीक है, एंगल आपके एपी में होने चाहिए। और फॉर्मूला में बस इतना ही डिफरेंस है कि अगर साइन सीरीज है तो यहां पे साइन आएगा और अगर कोसाइन सीरीज है तो यहां पे कॉस आएगा। ये सब कुछ सेम है, ये वाला जो डब्बा है ना that is the same, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। Sine of n beta by two upon sine beta by two, यहां पे ये एन क्या है देखो, तो मैं आपको मीनिंग बता देता हूं। एन है basically number of terms, okay, तो वो तो आप गिनती कर लोगे कि भाई नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं। ये बीटा है common difference, okay, beta is the common difference and alpha is the first term, ये आपका फर्स्ट टर्म, ठीक है, alpha is the first term. तो यहां पे जो आपको अल्फा दिख रहा है that is the first term, जो बीटा दिख रहा है that is the common difference and n is the number of terms. तो बस आप डायरेक्ट मतलब ये फॉर्मूला आप याद रखो, और जब भी साइन uh, सीरीज वाले या कोसाइन सीरीज वाले क्वेश्चन आते हैं तो उसके हिसाब से आप लगा सकते हो। कॉस में कॉस आता है उधर और साइन में साइन आता है, बाकी सब सेम है ना, remaining everything will be exactly the same, ठीक है। चलो और तो ये क्वेश्चन ट्राई करो, इसका आंसर बताओ फटाफट, ये कैसे करेंगे, है ना। एक क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे, इसको फटाफट ट्राई करो। इसमें नंबर ऑफ टर्म्स देखो, सा, सारी वैल्यूज लिख लो पहले। तो नंबर ऑफ टर्म्स कितना है, एक दो तीन चार पांच, पांच है, ओके। अल्फा मतलब फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म है पाई बाई इलेवन, और बीटा मतलब कॉमन डिफरेंस, तो कॉमन डिफरेंस कितना है, है ना, second minus first, A two minus A one, तो ये माइनस ये, तो टू पाई बाई इलेवन आ रहा है। और मैं तो आपको कहता हूं हमेशा बीटा बाई टू का वैल्यू निकाल लिया करो, क्योंकि फॉर्मूला में हर जगह बीटा बाई टू ही है। देखो ये भी बीटा बाई टू है, ये भी बीटा बाई टू है, और यहां पे भी बीटा बाई टू है। तो आप क्या कर सकते हो, आप चालाकी से डायरेक्टली बीटा बाई टू का ही वैल्यू निकाल के रख लिया करो, उसी को सब्सटीट्यूट कर देंगे सीधा सीधा। तो बीटा बाई टू का वैल्यू कितना है, वो है पाई बाई इलेवन, ठीक है। तो ये पाई बाई इलेवन, ये भी पाई बाई इलेवन और एन का वैल्यू है फाइव। तो बस अब आप यहाँ पे फॉर्मूला में सब्सटीट्यूट कर दो, sine of n beta by two और नीचे आएगा sine of beta by two, ठीक है। सारी वैल्यूज आप सब्सटीट्यूट कर दो और यहाँ पे आ जाएगा sine of alpha plus n minus one beta by two, ठीक है, ये आ गया। तो यहाँ पे बेसिकली साइन एन का वैल्यू कितना है फाइव और beta by two that is pi by eleven, ठीक है। नीचे कितना आ जाएगा sine of beta by two, तो beta by two is pi by eleven और यहाँ पे अल्फा का वैल्यू कितना है, अल्फा का वैल्यू है pi by eleven, n minus one का वैल्यू है फोर और बीटा बाई टू का वैल्यू है पाई बाई इलेवन, तो ये आ जाएगा। तो ये भी वही बन गया ना फाइव पाई बाई इलेवन और ये भी फाइव पाई बाई इलेवन। अच्छा नहीं, यहाँ पे कॉस आएगा, ओहो हाँ कॉस आएगा ना, क्योंकि कोसाइन सीरीज है तो कॉस आएगा ये। Yes, this term will be cos, cosine series में कॉस आता है, साइन सीरीज में यहाँ पे कॉस आएगा ना, क्योंकि कोसाइन सीरीज है तो कॉस आएगा, साइन सीरीज है तो साइन आएगा, ठीक है। ओके, अब ये आपका है फाइव पाई बाई इलेवन, ये भी है फाइव पाई बाई इलेवन, मतलब बेसिकली यहाँ पे देखो आप ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा sine of five pi by eleven multiplied by अगला वाला है cos of five pi by eleven. तो यहाँ पे बेसिकली आप क्या कर सकते हो, नीचे है sine of pi by eleven, इसमें आप टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो और क्या, टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करने का फायदा ये होगा कि ये डबल, ये साइन टू ए वाला फॉर्मूला लग जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा साइन टू ए मतलब टेन पाई बाई इलेवन और नीचे आपके पास है sine of pi by eleven. अब ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे ना, दिखा कि नहीं, this and this will get cancelled, क्योंकि टेन पाई बाई इलेवन होता है pi minus pi by eleven, जो कि सेकेंड क्वाड्रेंट में है, तो पॉजिटिव ही होगा, है ना। तो ऊपर वाला भी साइन पाई बाई इलेवन, नीचे वाला भी साइन पाई बाई इलेवन, तो वो कैंसिल, अल्टीमेटली आपका आंसर आ जाएगा वन बाई टू। ये चमका कि नहीं, तो फाइनल आंसर वन बाई टू आ जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब एक कोसिक कोसिक एक्स वाला सीरीज भी है, ठीक है, तो ये आपको ज्यादा बुक्स में नहीं मिलेगा, बट ये भी एक है, आप लिख लो, मतलब टाइप थ्री, और वो है कोसिक एक्स वाला सीरीज। ये जो कोसिक एक्स वाला सीरीज है ना, इसमें भी टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई। इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस क्या है, आपके जो एंगल्स है वो फिर से जीपी में होना चाहिए, angles must be in GP, और जो कॉमन रेशियो है वो टू होना चाहिए, मतलब हर बार डबल है, देखो x, two x, four x, ठीक है। और नंबर ऑफ टर्म्स का इसमें कोई खेल नहीं है, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स का मतलब नहीं है। इनफैक्ट आप फॉर्मूला ऐसे याद करोगे, देखो फॉर्मूला याद करने का टेक्निक मैं आपको दिखा देता हूं, है ना। कॉट माइनस कॉट तो आएगा ही, है ना, वो तो आपको पता ही है कि कोसिक एक्स की जब भी सीरीज होती है तो कॉट माइनस कॉट, और हमेशा ये जो भी फर्स्ट एंगल है ना, जो भी सबसे पहला एंगल है, तो यहां पे आपका आएगा फर्स्ट एंगल डिवाइडेड बाय टू, और यहां पे लास्ट एंगल आ जाएगा सिंपल। तो फॉर्मूला आप ऐसे ही याद कर लो, है ना। जो पहला एंगल है उसको आधा कर दो और जो लास्ट एंगल है वो यहां पे चिपका दो कि two raise to n x, two raise to n x. तो इसमें नंबर ऑफ टर्म्स का कोई खेल नहीं है। तो जब भी इस तरह की सीरीज आएगी आप फॉर्मूला ऐसे याद कर लो, कॉट फर्स्ट एंगल जो भी है उसको डिवाइड बाई टू और जो लास्ट एंगल है वो, और माइनस करके लिख दो, ठीक है। अच्छा ये आया कैसे है ना, उसका डिस्कशन भी कर लेते हैं। तो ये सारी चीजें आप भूल जाओ, ये फॉर्मूला आया कैसे वो भी समझ लेते हैं। तो ये देखो ये ये थोड़ा चालाकी वाला मेथड है, इसमें वो मेथड भी आप थोड़ा समझो, है ना। बस ये लास्ट टॉपिक ही है, मेथड आप बस थोड़ा सा समझ लो। मेथड ये है कि ये जो फर्स्ट टर्म है ना, इसको मैं सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता हूं। तो हमारा जो फर्स्ट टर्म है वो है कोसिक एक्स। कोसिक एक्स मतलब वन बाई साइन एक्स, तो ये वन बाई साइन एक्स, ठीक है। कोसिक एक्स को मैंने लिख दिया वन बाई साइन एक्स। अब देखो इसमें थोड़ा सा आपको चालाकी लगाना पड़ेगा। चालाकी ये है कि आप यहां पे डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो साइन एक्स बाई टू से, साइन एक्स बाई टू और इधर भी साइन एक्स बाई टू, है ना, डिवाइड कर दो और मल्टीप्लाई भी कर दो। अब आप बोलोगे सर इससे क्या फायदा, डिवाइड मल्टीप्लाई करने से क्या फायदा? तो फायदा ये है कि ये वाला जो एक्स बाई टू है ना ऊपर वाला, उसको आप लिख सकते हो x minus x by two, इसको हम लिख सकते हैं x minus x by two. अब बोलोगे सर अब तो बता दो फायदा क्या है। फायदा ये है कि ये स्प्लिट हो जाएगा। अब ये स्प्लिट हो जाएगा ना, sine A cos B minus cos A और साइन बी, तो देखो स्प्लिट हो गया। और स्प्लिट करने के बाद फिर हो जाएगी बारिश, तो इसमें वो बारिश वाला मेथड आएगा। काफी बढ़िया इसका प्रूफ है, है ना, इसका जो प्रूफ है वो बहुत ही मतलब शानदार है। तो आपको समझ में भी आ गया होगा कि ये साइन और साइन कैंसिल, तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा कॉट एक्स बाई टू और माइनस यहाँ पे कौन सा, ये कैंसिल हो जाएगा तो कॉट एक्स आ जाएगा। तो आपका जो फर्स्ट टर्म है वो सिंप्लीफाई होके ये आ गया। हमने फर्स्ट टर्म को सिंप्लीफाई किया, ये आ रहा है। सिमिलरली सेकंड टर्म को करोगे, थर्ड को करोगे, फोर्थ को करोगे, सबको करोगे। तो फर्स्ट टर्म का वैल्यू क्या आ रहा है यहाँ पे लिख देते हैं। फर्स्ट टर्म का वैल्यू आ रहा है cot x by two minus cot x. मतलब यहां पे थोड़ा सा आप ऑब्जर्वेशन लो, यहां पे जो भी एंगल था ना वो इधर आ रहा है और यहां पे उसका हाफ आ रहा है। तो सिमिलरली अगर मैं सेकेंड टर्म को सिंप्लीफाई करूंगा तो क्या आएगा बताओ, कॉट माइनस कॉट, यहां पे क्या आएगा, इधर जो भी एंगल है वो इधर आता है और इधर हाफ आता है। सिमिलरली थर्ड टर्म क्या आएगा, थर्ड टर्म बताओ, चलो कॉट माइनस कॉट, यहां पे जो भी एंगल है वो इधर आता है और यहां पे उसका हाफ आता है। और सिमिलरली लास्ट वाला टर्म बताओ, तो लास्ट वाला टर्म क्या आएगा, लास्ट वाले टर्म में इधर जो भी एंगल है वो इधर आएगा, ऑब्जर्वेशन है सिंपल, और इधर हाफ आएगा, तो हाफ मतलब ये, ठीक है। अब इसके बाद हो जाएगी बारिश, तो बारिश करवा दो, ये दोनों कैंसिल, ये दोनों कैंसिल, ये कैंसिल, बीच में सब कुछ कैंसिल, ये भी कैंसिल, तो बचा क्या, समेशन क्या आ जाएगा, देखो आपका जो समेशन है एस एन वो आ जाएगा, ये और ये बचेगा बस कॉट एक्स बाई टू। अरे चमका, आंखों में चमक आई कि नहीं, आंखों में चमक आ गई बस, तो ये आपका फॉर्मूला हो गया, ठीक है, यस और नो। अरे चमक गया होगा, सिंपल, ठीक है। चलो तो I think that was the last topic. अभी दो तीन क्वेश्चन, दो ही है मेरे ख्याल से, तो ये आप होमवर्क में ट्राई करना है, ठीक है। एक तो ये काफी बेहतरीन क्वेश्चन है jee main 2020 का, so this will be homework. और ये जीपी वाला क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये भी आप ट्राई करना, this is also homework. तो ये दो क्वेश्चन डेफिनेटली आप कमेंट करके बता देना, यस और यस, ठीक है। So that is the end of this lecture and definitely इसके बाद हम एक ओपन हाउस करेंगे जैसा कि लास्ट टाइम भी किया था, ठीक है। तो हर एक क्लास के बाद एक छोटा सा 10 मिनट या 5 मिनट का ओपन हाउस करेंगे जिसमें हम बेसिकली आपके जो भी डाउट्स वगैरह है वो भी ले लेंगे, ठीक है। तो ओपन हाउस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लो। मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ फटाफट से, ठीक है ना, एक मिनट रुक जाओ बस। स्टार्ट, अगर किसी को कोई भी डाउट्स वगैरह है तो पूछ सकते हो। बेसिकली ओपन हाउस का फंडा ये है कि अब आप ऑनलाइन में ऑफलाइन की फील ले सकते हो। ऑफलाइन में होता था ना, जैसे ही क्लास खत्म तो सारे बच्चे यहाँ पे टीचर के साथ कुछ ना कुछ डाउट्स वगैरह पूछते थे, ठीक है। तो वही वाला फंडामेंटल हम यहाँ पे लगा रहे, तो डेफिनेटली आप सारे डाउट्स वगैरह पूछ सकते हो, ठीक है। ओपन हाउस में यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ अपना, आप लोग ज्वाइन कर लो फटाफट से। यस I can, yes मैंने ऑलरेडी स्टार्ट कर दिया है, ठीक है, यहाँ पे, तो डेफिनेटली सब लोग ज्वाइन कर लो, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फाइन। तो डेफिनेटली सब लोग आ सकते हो, इसको ऑलरेडी मैंने स्टार्ट कर दिया है एंड वहां पे हम काफी अच्छा इंटरेक्शन भी करेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखो एक, इसके अलावा अगर आप यहाँ पे आइकॉनिक और प्लस के सब्सक्रिप्शन पे आते हो तो डेफिनेटली वहां पे भी आपको काफी सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। जैसे प्लस का जो सब्सक्रिप्शन है उसमें आपको क्या क्या बेनिफिट मिलेगा, तो सबसे पहली बात तो आपकी सारी लाइव क्लासेस होती है, वीकली बेसिस पे आपकी टेस्ट सीरीज भी है, ठीक है, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज होते हैं, you will get unlimited access of all the educators. बाकी आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिल जाता है, तो अगर आप पर्सनल गाइडेंस के साथ पढ़ना चाहते हो, स्टडी मटेरियल के साथ पढ़ना चाहते हो, पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स सारे बुकलेट, पूरा स्टडी मटेरियल जिसमें अनअकैडमी के ब्रांडेड नोट्स है, सॉल्ड एग्जाम्पल्स है बहुत सारे, वो सारी चीजें आपको मिलती है, पर्सनल गाइडेंस मिलती है, पर्सनल कोच आपको असाइन किया जाएगा, वो पर्सनल कोच आपको पूरा प्रॉपर गाइड करेंगे, आपको टाइम टेबल की जरूरत है, जो भी आपको जरूरत है वो सारी चीजों में आपको गाइड करेंगे, ठीक है। तो आइकॉनिक में बेसिकली आपको ये सारे फीचर्स एक्स्ट्रा मिलते हैं जो कि प्लस में नहीं है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे आप यूज कर सकते हो कोड NVLIVE, जिससे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ठीक है। तो this is the code. Plus का आप लेते हो, आइकॉनिक का लेते हो, कोई भी लेते हो, you can always use this code NVLIVE, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी आप लोग बता, अच्छा ये तो I think खत्म हो गया है। उसके अलावा प्रोडिजी का एग्जाम है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें डेफिनेटली सब लोग अभी का भी एनरोल कर लेना। इसका एग्जाम संडे को है, ओके, मतलब सिक्स्थ ऑफ फेब को है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है एंड डेफिनेटली इसमें आप एनरोल कर लो। इसमें बहुत अच्छी बात यह है कि आपको बेसिकली कॉलेज के लिए भी ग्रांट मिल सकती है, ठीक है। तो इस एग्जाम में आपको पार्टिसिपेट करना है और डेफिनेटली सब लोग मचा दो। इस संडे का इनफैक्ट आप टारगेट बना लो कि प्रोडिजी में पार्टिसिपेट करना है और मैक्सिमम प्राइजेस जीतने हैं, ठीक है। अगर आपके छोटे भाई बहन भी है तो उनको भी आप एनरोल करा सकते हो। ये सबके लिए वैलिड है, seventh, eighth, ninth, tenth, engineering, medical सबके लिए है ना, ट्वेल्थ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, ड्रॉपर सबके लिए अलग अलग एग्जाम्स है, तो सबका अलग अलग टाइम स्लॉट भी है, ठीक है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इसमें आप अभी के अभी एनरोल कर सकते हो। उसके अलावा ये आपको टेस्ट और रिवॉर्ड्स इसमें मिल जाते हैं, ठीक है। काफ़ी सारे इसमें प्राइजेस भी है और आपको स्कॉलरशिप भी मिल जाती है। You can get up to hundred percent scholarship. Open house का लिंक नहीं है क्या? अरे ऐप से ओपन कर लो, मेरी प्रोफाइल पे आ रहा होगा। और ओपन हाउस का लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन में दिख तो रहा है। Click on the link to join the open house session, वो आ तो रहा है। सबसे पहले प्रोडिजी का लिंक आ रहा है, प्रोडिजी के नीचे आपको ओपन हाउस का लिंक दिख रहा होगा ना, तो उसमें ज्वाइन कर लो और क्या, फाइन। तो मेरे ख्याल से तो आपको दिख रहा होगा। ओके, I think काफ़ी लोगों ने तो ज्वाइन भी कर लिया है already. I can see so many students have joined, ठीक है। चलो फिर वहां पे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ, all India mock test series है हर संडे को दो बजे, तो इसमें अगेन आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। चलो बाकी एंड करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। आप थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको बस इतना ही बोलूंगा कि थोड़ा सा कंसिस्टेंट हो जाओ। ये जो 45 डेज का Crash Course है ये हमने आपके लिए स्टार्ट ही इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पे आपको मचाना है, ठीक है। लास्ट के जो 45 डेज है उसमें आप फुल अपना फुल फॉर्म में आ जाओ, फुल अपनी मेहनत स्टार्ट कर दो और थोड़ा सा कंसिस्टेंट हो जाओ। काफ़ी सारे बच्चों को ये इनफैक्ट ये प्रॉब्लम आ रही थी कि सर हम अभी कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े। तो trigonometry में आज आपने देखा होगा कि एग्जैक्टली हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन सॉल्व करे, सारे टॉपिक कवर करने की कोशिश करी है, जो भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो भी मैंने आपको बताने की कोशिश करी है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे से हमने पूरा एक चैप्टर रिवाइज कर लिया है। इसी तरह से हम सारे चैप्टर्स को रिवाइज करेंगे एंड डेफिनेटली आप इसको लाइव क्लास में फॉलो करने की कोशिश करो, क्योंकि आपका एक रेगुलर शेड्यूल बन जाएगा कि भाई हर हर रोज़ है ना आपको दो बजे से चार बजे तक मैथ्स की क्लास करनी ही करनी है। फिर उसके बाद केमिस्ट्री की साढ़े चार बजे स्टार्ट हो जाती है और फिर उसके बाद सात बजे से नौ बजे तक आपकी फिजिक्स की क्लास है। मॉर्निंग टाइम में आप यूटिलाइज करो, डीपीपी सॉल्व करो। trigonometry की डीपीपी जैसे ही लेक्चर खत्म होता है मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा और लाइव डेली वाली लिंक पे भी थोड़ी देर बाद आ जाएगा, तो वहां से आप डाउनलोड करके अगले दिन, अगले दिन नहीं तो एटलीस्ट मतलब दो तीन दिन में तो आपको वो कंप्लीट करना ही करना है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप एक टारगेट बना लो वहां पे और उसके हिसाब से आप मेहनत करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। चलो बाकी ओपन हाउस में मिलते हैं। आप अगली क्लास अभी आपकी स्टार्ट हो जाएगी फोर थर्टी को। यस, उसको डेफिनेटली आप ज्वाइन कर लेना। चलो फिर मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much, bye bye, take care.